हेलो बच्चों, आज हम ICAI ने दूसरा पेपर निकाल दिया है, mock test paper cost and management accounting का, paper number three CA inter group 1 का। पेपर 3 का मॉक टेस्ट पेपर की सीरीज़ 1 पहले ही आ चुकी थी, ये सीरीज़ 2 है। हम सीरीज़ 1 यूट्यूब पर अपलोड कर चुके हैं। आ, हमारी एक रिक्वेस्ट है कि बेटा आप लोग उस क्लास को देख रहे हैं तो कृपया करके उसको लाइक कीजिए, और जब ये क्लास आ जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। बेटा हमारे लिए थोड़ा सा ये मोटिवेशनल फैक्टर है, तो प्लीज़ इसको ज़रूर करिए। और अगर कोई बात अच्छी लगी है या आपको क्रिटिसाइज़ करना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। इसके अलावा हम टैक्सेशन में इनकम टैक्स, जीएसटी मैं खुद पढ़ाता हूँ, और ग्रुप 2 में एफएम और इकोनॉमिक्स के भी एमटीपी हम लेकर आने हैं, हमको सही टाइम का वेट कर रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल हम शुरू करते हैं मॉक टेस्ट पेपर जो अभी रिलीज़ हुआ है अप्रैल में। 8 अप्रैल को ये कंडक्ट हुआ था और 11 अप्रैल को ICAI की वेबसाइट पे आ गया है, 10 या 11 अप्रैल को। तो अब हम शुरू कर रहे हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी है और बाकी 5 क्वेश्चंस में से कोई 4 करने। एक क्वेश्चन पेपर जो एग्जाम में आएगा वो भी इसी फॉर्मेट पर आएगा, 3 घंटे का होगा, 100 नंबर होंगे। मैं फिर से एक बात बता रहा हूँ, हमेशा कॉस्टिंग में पहले 15 मिनट जो आपको मिले क्वेश्चन नंबर 1 को रीड करना अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 1 ज़्यादातर इजी होता है, 5-5 नंबर के 4 पार्ट होते हैं और 20 मार्क्स का होता है। हम अभी भी शुरुआत इसी से कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमको जो दिखाई दे रहा है ये मार्जिनल कॉस्टिंग का है, ये मार्जिनल कॉस्टिंग का है। NG limited has an annual fixed cost, बेटा ये फिक्स कॉस्ट दी हुई है हमको 98,50,000। In year 22-23 sales amounted to rupees 7 crore 80 lakh 60,000 as compare to 5 crore 93 lakh 10,000। मतलब लास्ट ईयर हमारी टर्नओवर कम थी और इस वर्ष थोड़ी ज़्यादा है, 21-22 से ज़्यादा है टर्नओवर। प्रॉफिट जो था 22-23 में, यानी कि इस ईयर में 37,50,000 मोर देन है जो 21-22 में था उससे ज़्यादा। सबसे पहले हमको ब्रेक इवन सेल निकालना है कंपनी का। तो ब्रेक इवन सेल निकालने के लिए सेल्स हो और वेरिएबल कॉस्ट हो तो कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स करके हम पीवी रेशो निकाल कर उसके बाद हम ब्रेक इवन सेल निकाल सकते हैं। देखिए ब्रेक इवन सेल पर आप हमेशा याद रखिएगा कि ब्रेक इवन सेल पर आपका टारगेट होता है फिक्स कॉस्ट को कवर करना। अगर इसको आप कंट्रीब्यूशन पर यूनिट से डिवाइड कर दें तो ये आता है आपका यूनिट्स में आंसर। और अगर इसी फिक्स कॉस्ट को आप पीवी रेशियो से डिवाइड कर दें तो ये आंसर आपका वैल्यू में आ जाता है। दोनों से ही ब्रेक इवन सेल निकलती है। मार्जिनल कॉस्टिंग में जो भी आपका टारगेट हो उस टारगेट को देख लीजिए। जैसे ब्रेक इवन सेल पर टारगेट होता है फिक्स कॉस्ट कवर करना, मार्जिन ऑफ सेफ्टी सेल पे टारगेट होता है प्रॉफिट कवर करना, टोटल सेल पर टारगेट होता है फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट दोनों कवर करना। तो अगर इसको हम कंट्रीब्यूशन पर यूनिट से या पीवी रेशियो से डिवाइड कर दें तो हमारा ब्रेक इवन सेल आएगा। बस अंतर इतना है कि एक में यूनिट्स में आंसर आएगा जब आप कंट्रीब्यूशन पर यूनिट से डिवाइड करेंगे, और जब पीवी रेशियो से डिवाइड करेंगे तो आंसर आपका रुपीस अमाउंट यानी कि वैल्यू में आएगा। तो हमारे पास अगर आप देखें तो फिक्स कॉस्ट तो है, इसकी टेंशन नहीं है। हमारे पास कंट्रीब्यूशन पर यूनिट और पीवी रेशियो की टेंशन है। तो उसको अब हम कैसे करें? देखिए हमें दो वर्षों की सेल्स दी हुई है, एक ईयर की सेल अलग है और दूसरे ईयर की सेल अगर आप देखें तो अलग है, ठीक है। और साथ में हमको प्रॉफिट दिया हुआ है। अगर मैं आपको बताऊं तो ये प्रॉफिट कह रहे हैं पहले से इतना ज़्यादा है, तो मैं आपको समझाना चाहता हूं, इसको समझिएगा। यहाँ पे एक पीवी रेशियो निकालने का तरीका ये भी होता है, चेंज इन प्रॉफिट अपॉन में चेंज इन सेल्स, ये भी एक तरीका होता है। हमें बताया है कि लास्ट ईयर से इस बार जो हमारा प्रॉफिट ज़्यादा है लास्ट ईयर से, वो इतना ज़्यादा है। तो बेटा ये आपको चेंज ही तो दिया हुआ है, मतलब जितना प्रॉफिट पिछले साल था 2021-22 में, 22-23 में उससे ज़्यादा है प्रॉफिट, और ये जो जितना भी ज़्यादा होगा उसी को हम चेंज कहेंगे। तो बेटा ये हमको चेंज दिया हुआ है, चेंज निकालने की ज़रूरत नहीं है प्रॉफिट के चेंज। और सेल्स हमको दी हुई है इतनी, लास्ट ईयर की थी इतनी, बस ये आंसर आ जाएगा हमारा। पीवी रेशो आ गया ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट हमेशा पीवी रेशो सेल प्राइस या सेल्स वैल्यू की रेशो परसेंटेज में होता है। अब हमको निकालना है ब्रेक इवन सेल, जैसे मैंने अभी क्वेश्चन के स्टार्टिंग में बताया था, जो भी हमको निकालना है उस पर देखो टारगेट क्या है। जैसे मैंने बताया कि ब्रेक इवन सेल पर हमारा टारगेट फिक्स कॉस्ट होता है, ऐसे पीवी रेशियो से डिवाइड करना आंसर आ जाएगा। फिक्स कॉस्ट जितनी थी वो ले लेना, फिक्स कॉस्ट आपकी थी ninety eight lakh fifty thousand, twenty percent से डिवाइड कर देना, आंसर आपके सामने होगा। ये आंसर की कैलकुलेशन आप कर सकते हैं, four crore ninety two lakh fifty thousand आपका आंसर आएगा। अच्छा, इसके सॉल्यूशन भी दिए हुए हैं, कोई बात मेरी क्रॉस वेरीफाई करनी हो तो आप वहां से भी कर सकते हैं। डिटरमाइन करना है प्रॉफिट और सेल्स। अगर आपको सेल्स वैल्यू या वॉल्यूम इतना दिया हो आठ करोड़ बीस लाख, जैसे मैंने अभी बताया कि ब्रेक इवन सेल पर हमारा टारगेट होता है फिक्स कॉस्ट कवर करना, ध्यान से सुनना। मार्जिन ऑफ सेफ्टी सेल पर होता है टारगेट प्रॉफिट कवर करना। सिमिलरली टोटल सेल पर हमारा टारगेट होता है फिक्स कॉस्ट प्लस प्रॉफिट।
ये टारगेट होता है। डिवाइड पीवी रेशियो से करेंगे। तो हमेशा मार्जिनल कॉस्टिंग में ये चेक करो दिया क्या है। हर जगह आप देखते हो कंप्यूट करना क्या है, मगर मार्जिनल कॉस्टिंग में हमेशा चेक किया करो गिवन क्या है। गिवन थी आपको टोटल सेल, हमने उसी से शुरू कर दिया। टोटल सेल कितनी गिवन थी आपको? आठ करोड़ बीस लाख। फिक्स कॉस्ट आपको गिवन है ninety eight lakh fifty thousand. Profit आपको पता नहीं, यही तो कंप्यूट करना है। और पीवी रेशियो अभी आपने कंप्यूट की थी, ठीक है। यहां से अब आप प्रॉफिट निकाल लीजिए, ट्वेंटी परसेंट को उठा के इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो भी वैल्यू आएगी उसमें से ninety eight lakh fifty thousand minus कर देना, प्रॉफिट का अमाउंट आपके सामने होगा sixty five lakh fifty thousand. ठीक है, मैंने एक बात बता दीजिए, उसको पकड़ लो कि हमारा टारगेट क्या है। जो टारगेट हो बस ब्रेक इवन सेल पे target fix cost, margin of safety पर प्रॉफिट और टोटल सेल पर फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट, और डिवाइड कर दो पीवी रेशियो से, आपका आंसर आपके सामने होगा। तीसरा पॉइंट क्या कंप्यूट करना है वो भी देख लो। तीसरा पॉइंट हमें कंप्यूट करना है, if there is a reduction in selling price, अगर सेलिंग प्राइस पहले के कंपैरिजन में दस परसेंट कम हो जाए बाईस तेईस में, और कंपनी वही प्रॉफिट अर्न करना चाहती हो जो उसने इक्कीस बाईस में किया है, तो बताओ वो कितना सेल्स इस बार करे। कोई बात नहीं, ये भी अभी निकाल के दिखाते हैं। तीसरे पार्ट में फिर से कह रहा है कि सेल्स बताइए हम कितने निकालें। उस कह रहा है सेल्स, सेल्स बताओ दो हज़ार बाईस तेईस में क्या होगी, ये क्वेश्चन है। अगर सेलिंग प्राइस पहले से हमारा दस परसेंट कम हो जाए, देखिए अगर सेलिंग प्राइस कम होगा ना पहले से, तो इसका मतलब ये नहीं कि वेरिएबल कॉस्ट भी कम हो जाएगी, वेरिएबल कॉस्ट वही रहेगी जो पहले थी। देखिए ओरिजिनल सेल्स कितनी थी आपकी, पहले सेल कितनी थी आपकी, आप लोग जानते हैं पहले सेल कितनी थी, ठीक। तो कह रहे हैं उससे दस परसेंट हमारा क्या हो जाएगा कम। तो सेल्स कैसे निकलता है मैं आपको बता दूं। सेल्स निकलता है number of units sold into में सेलिंग प्राइस पर यूनिट। बस वो कह रहे हैं पहले से दस परसेंट सेलिंग प्राइस कम हो जाएगा। सपोज करो पहले सेलिंग प्राइस सौ रुपये था तो अब नाइन्टी हो जाएगा, इतना ही फर्क होगा। इसको हम एज्यूम कर लेते हैं एक्स, और बेटा इसको नाइन्टी, हंड्रेड मान लेते हैं, पहले सेलिंग प्राइस हंड्रेड था तो अब नाइन्टी हो गया होगा, तो हमारी सेल हो जाएगी नाइन्टी एक्स। हमने एज्यूम कर लिया यहाँ पर ओरिजिनल सेल प्राइस हंड्रेड पर यूनिट था, तो रिवाइज सेलिंग प्राइस कम होने के बाद नाइन्टी हो जाएगा, रिडक्शन रिड्यूस बाय टेन परसेंट। ठीक है, अब ये कम होने के बाद हमारी जो टोटल सेल्स है वो नाइन्टी एक्स हो गई। अगर बेटा आपका सेलिंग प्राइस कम हो रहा है ना, तो इसका मतलब ये नहीं कि वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट भी कम हो जाएगी। आप देखिए आपकी पीवी रेशियो ट्वेंटी परसेंट थी, इसका मतलब है वेरिएबल कॉस्ट रेशियो आपकी अस्सी परसेंट रही होगी, एटी परसेंट। सिंस पीवी रेशियो कितनी होगी आपकी, इसका मतलब है ये एटी परसेंट किसका होगा, सेलिंग प्राइस का। तो वेरिएबल कॉस्ट अगर हम पर यूनिट की बात करें तो पुराना सेलिंग प्राइस हमारा, हमने एज्यूम करा है सौ होगा, एटी परसेंट के हिसाब से एटी रुपीज पर यूनिट हमारी वेरिएबल कॉस्ट होगी पहले लास्ट ईयर। मगर हम मान के चल रहे हैं कि हमारा सेलिंग प्राइस कंपैरेटिवली दस परसेंट कम हो जाएगा। तो बेटा अगर किसी चीज़ का सेलिंग प्राइस कम हो रहा है ना, तो इसका मतलब ये नहीं कि वेरिएबल कॉस्ट कम होगा। हो सकता है यहाँ कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएं इस पॉइंट पर, क्योंकि उन्होंने पढ़ा है कि वेरिएबल कॉस्ट बढ़ती है सेल्स बढ़ने के साथ, वेरिएबल कॉस्ट कम होती है सेल्स कम होने के, कम होती है कम होने के साथ। मतलब सेल्स बढ़ती है तो वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ती है, सेल्स कम होती है तो वेरिएबल कॉस्ट भी कम होती है। ये बात तो आपने बिल्कुल ठीक सुनी, मगर मैं कुछ और बोल रहा हूं। मैं ये बोल रहा हूं वेरिएबल कॉस्ट जो पर यूनिट है ना वो चेंज नहीं होगी, पर यूनिट रिमेन्स फिक्स। ये भी तो सुना होगा आपने कि variable cost over the period same रहती है बट पर यूनिट सेम रहती है। तो अगर पहले एट, भाई ये पेन आप बेच रहे हो, पहले सौ का बेच रहे थे, अब नब्बे रुपए का बेच रहे हो, इसका मतलब ये थोड़ी कि जिसमें मटेरियल लगाए, लेबर लगाए, जो इसकी वेरिएबल कॉस्ट है वो भी कम आने लगेगी, वो तो सेम रहेगी। अच्छा सर, तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट अभी भी क्या होगी एक्स यूनिट की, एक्स इंटू एटी, क्योंकि जितने यूनिट बेचने पर सेल्स आई होगी उतने ही यूनिट बेचने पर आपकी वेरिएबल कॉस्ट आएगी। ठीक है सर, तो और हम ये चाहते हैं कि हमारा प्रॉफिट या कंट्रीब्यूशन वही हो जाए जो लास्ट ईयर था। देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है वो भी देख लो एक बार, क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है आपसे to earn the same amount of profit as in दो हज़ार इक्कीस बाईस। तो दो हज़ार इक्कीस बाईस का हमको प्रॉफिट देखना पड़ेगा, देख लेते हैं। ये तो हमने निकाल लिया प्रॉफिट इन दो हज़ार इक्कीस बाईस। तो पहले देखना पड़ेगा प्रॉफिट सेल्स कितनी थी दो हज़ार इक्कीस बाईस में। सेल्स थी पाँच करोड़ तिरानवे लाख दस हजार रुपए की सेल्स लास्ट ईयर। और सेल्स को देखो मैं फिर से समझा रहा हूं, समझना बहुत बात को।
सेल्स को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं पीवी रेशो से, मैंने कुछ नहीं किया है, ये सेल्स है और ये पीवी रेशो है, इन दोनों की मैंने मल्टीप्लाई कर दी। बेटा सेल्स की जैसे ही पीवी रेशो से मल्टीप्लाई करते हैं कंट्रीब्यूशन आ जाता है, क्योंकि PV ratio is equal to होता है कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स। तो सेल्स की अगर मैं पीवी रेशो से मल्टीप्लाई करूंगा तो कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, और कंट्रीब्यूशन में से मैं फिक्स कॉस्ट माइनस करूंगा जो कि कितनी है, वो है अट्ठानवे लाख पचास हजार, तो मेरे पास प्रॉफिट आ जाएगा। ये फिक्स कॉस्ट, इसका ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे वो आएगा one crore eighteen lakh sixty two thousand minus अट्ठानवे लाख पचास हजार। ये है आपका प्रॉफिट। आप उतना ही प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं जितना लास्ट ईयर किया था। इसमें से माइनस कर दीजिए, ये आएगा आपका ट्वेंटी लाख ट्वेल्व थाउजेंड। ये था लास्ट ईयर का प्रॉफिट, और आप चाहते हैं करंट ईयर में भी इतना ही प्रॉफिट। तो देखिए जरा, आप चाहते हैं कि प्रॉफिट 2022-23 में वही रहे जो प्रॉफिट 2021-22 में था, और हमने 2021-22 का प्रॉफिट कंप्यूट कर लिया है। प्रॉफिट इज इक्वल टू होता है बेटा सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट और माइनस फिक्स कॉस्ट। ये प्रॉफिट हमने निकाला है बीस लाख बारह हजार। सेल्स हमने निकाली है इस वर्ष की, आप देखिए एक्स की टर्म में ninety x, variable cost eighty x, इसे मैं नाइन्टी एक्स कह देता हूँ, इसको एटी एक्स कह देता हूँ, और ये है अट्ठानवे लाख पचास हजार इज इक्वल टू बीस लाख बारह हजार। अच्छा, ये अट्ठानवे लाख पचास हजार वापिस इधर जाएगा ना, बीस लाख बारह हजार में ऐड होके इतना ही आ जाएगा, one crore eighteen lakh sixty thousand. इसलिए जब आप ICAI के आंसर में देखना ना, उन्होंने ये माइनस ही नहीं करा, क्योंकि वो जानते थे कि ये वापस ऐड करना पड़ेगा, इसलिए उन्होंने बस सेल्स का पीवी रेशियो से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखा तो प्रॉफिट है, जबकि क्वेश्चन में तो कहा है प्रॉफिट है, मगर ICAI ने अपने आंसर में यहाँ कंट्रीब्यूशन निकाल रखा है। उन्होंने बिल्कुल ठीक और सही कर रखा है, क्योंकि देखिए वापस यहाँ पे लेके जाएंगे तो उतना ही आ जाएगा, एक one crore eighteen lakh sixty two thousand. मगर मैंने आपको समझाने के लिए कि आप जरा से भी कंफ्यूज ना हो, इसलिए पूरा खोल के आपको समझाई है बात। इसको इधर ले जाइए, ये आ जाएगा one crore eighteen lakh sixty two thousand, और एक्स की वैल्यू निकाल दीजिए, टेन से डिवाइड कर दीजिए, नंबर ऑफ यूनिट आ जाएंगे eleven lakh eighty six thousand two hundred units. यानी कि अगर इतने यूनिट्स बेचेंगे तो सेलिंग प्राइस दस परसेंट कम होने के बावजूद भी आप उतना ही प्रॉफिट अर्न कर लेंगे जितना आपने लास्ट ईयर प्रॉफिट अर्न किया था। ये था जी आपका क्वेश्चन नंबर वन। ठीक, आइए अब हम इसके बाद का बी पार्ट देखते हैं। एसपी लिमिटेड है, प्रिपेयर्ड करते हैं budget for the coming year for of for its two product A and B. Production और सेल्स के यूनिट दिए हुए हैं, raw material cost per unit दिया हुआ है, लेबर कॉस्ट पर यूनिट दिया है। ये क्वेश्चन बेटा बजट का है, जो बजट चैप्टर है या बजटरी कंट्रोल कहते हैं उसका है। वेरिएबल ओवरहेड दिया है, फिक्स ओवरहेड पर यूनिट दिया है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट दिया है। After some making marketing efforts, कुछ मार्केटिंग एफर्ट्स के बाद जो प्रोडक्ट ए एंड बी है उनके 1500 यूनिट और 500 यूनिट इंक्रीज हो सकते हैं। इंक्रीज बाय जितने यूनिट बेच रहे हैं इसके 1500 और इसमें 500 और प्लस हो सकते हैं, इसमें 1500 प्लस हो। मगर इसके लिए इनको वेरिएबल ओवरहेड और फिक्स ओवरहेड को 10% और 5% इंक्रीज करना पड़ेगा। इसमें 10% इंक्रीज करना पड़ेगा और इसमें 5% इंक्रीज करना पड़ेगा। आपको एक प्रिपेयर बनाना, प्रिपेयर करना है फ्लेक्सिबल बजट दोनों प्रोजेक्ट के लिए, मार्केटिंग से पहले भी और मार्केटिंग के बाद भी। आइए देख लेते हैं। मैं आपको फ्लेक्सिबल बजट बता देता हूँ। मैं एक प्रोडक्ट का बता देता हूँ बेटा, दूसरे का आप खुद बना लेना। मैं ए का बता रहा हूँ, पहले मैं आपको 6000 यूनिट पे बना के दिखा रहा हूँ। ये बता रहा हूँ मैं आपको बिफोर मार्केटिंग। तो मार्केटिंग से पहले तो इसके 6000 यूनिट ही बिकेंगे ए के, मार्केटिंग के बाद इसके यूनिट बढ़ जाएंगे। तो मैं मार्केटिंग से पहले की बात कर रहा हूँ। इसमें दो कॉलम बनाएंगे, एक पर यूनिट और एक टोटल। सबसे पहले हम लिख रहे हैं सेल्स, एक सौ बीस रुपये सेल है, छः हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे सात लाख बीस हज़ार आएगा। अब इसके नीचे हम लिखते हैं raw material cost. Raw material cost sixty rupees है, direct labour cost per unit thirty rupees है, variable overhead cost per unit बारह रुपये है और fixed overhead cost per unit आठ रुपये है। अगर हम सिर्फ कॉस्ट कॉस्ट की बात करें, इसको यहीं पे रोक दें और इसको नंबर डाल दें फर्स्ट सेल्स को, तो आपकी जो कॉस्ट है सिक्सटी, थर्टी, ट्वेल्व और एट, ये आ जाएगी एक ही वन हंड्रेड टेन, एक सौ दस। ये आ गई आपकी कॉस्ट पर यूनिट। तो सेकंड नंबर डाल देते हैं, या हम तो कॉस्ट कह देते हैं, ना कॉस्ट पर यूनिट कहते ना कुछ। छः हज़ार से सिक्सटी की मल्टीप्लाई करो तीन लाख साठ हज़ार, थर्टी से मल्टीप्लाई करो एक लाख अस्सी हज़ार, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करो seventy two thousand, forty eight thousand, और ये टू टोटल आ गया सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड। चाहे तो टोटल कर लो या सिक्स थाउजेंड की वन हंड्रेड टेन से मल्टीप्लाई करो, प्रॉफिट आ जाएगा। सेल्स में से कॉस्ट माइनस कर दीजिए, प्रॉफिट आ गया दस रुपये पर यूनिट, यहाँ आ गया साठ हज़ार। सिमिलरली आप बी के लिए कैलकुलेशन कर लेना जैसे हमने ए के लिए कैलकुलेशन। अब यही कैलकुलेशन दोबारा करनी है आफ्टर मार्केटिंग। इतना इजी क्वेश्चन ये आया है आपके एग्जाम में, मतलब मॉक टेस्ट पेपर में। सर एग्जाम में आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है।
सिमिलर क्वेश्चन भी आ सकता है, ये भी आ सकता है और हो सकता है ये ना भी आए, मगर इससे एक प्रैक्टिस तो होगी ना आपकी। ये आफ्टर मार्केटिंग एफर्ट्स बना रहे हैं हम। बी का आप खुद बनाना बेटा। पर्टिकुलर्स, प्रोडक्ट ए, यहाँ पर पर यूनिट, यहाँ पर टोटल सेल्स। अच्छा, अब यहाँ पे इसके साढ़े सात हजार यूनिट बिकेंगे, क्योंकि मार्केटिंग के बाद क्वेश्चन में कहा गया था पंद्रह सौ यूनिट ज़्यादा बेचेंगे। सेल्स पर यूनिट वही रहेगी वन ट्वेंटी, सेवेंटी फाइव हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे नौ लाख आएगा। इसको यहीं पर रोक देंगे हम और इसको फर्स्ट नंबर डाल देंगे वापस। रॉ मटेरियल कॉस्ट कोई चेंज नहीं है उसमें, सिक्सटी रुपीज़ है पर यूनिट। यहाँ पे टोटल कर देंगे साढ़े चार लाख आएगा। डायरेक्ट लेबर कॉस्ट थर्टी रुपीज़, ये टू लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आएगा। वेरिएबल ओवरहेड को बारह रुपये था, उन्होंने कहा था दस परसेंट बढ़ाना है, थर्टीन पॉइंट टू जीरो, ये नाइन्टी नाइन थाउजेंड आएगा। फिक्स्ड ओवरहेड, आप देखिए फिक्स ओवरहेड पर यूनिट कितना था पहले, आठ रुपये है ना। तो बेटा ये बस इसको ध्यान से देखना है, इस पॉइंट को आपने। कभी भी फिक्स ओवरहेड पर यूनिट नहीं बढ़ता है, वो एग्रीगेट में बढ़ता है। पहले फिक्स ओवरहेड फोर्टी एट थाउजेंड था, ठीक है। वेरिएबल ओवरहेड को हमने पर यूनिट बढ़ाया है ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व का टेन परसेंट, मगर फिक्स ओवरहेड को हम यहाँ पे ऐसे नहीं बढ़ाएंगे कि पहले आठ रुपए था और अब आठ रुपए का पाँच परसेंट बढ़ा देंगे। ऐसा करेंगे तो फिर बेटा वेरिएबल ओवरहेड में और फिक्स ओवरहेड में क्या डिफरेंस रह गया। फिक्स ओवरहेड एग्रीगेट में देखा जाता है, उसका टोटल अमाउंट था फोर्टी एट थाउजेंड, उसका फाइव परसेंट होगा दो हजार चार सौ रुपये, टोटल वैल्यू इज फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड। फोर्टी एट थाउजेंड था प्लस फोर्टी एट थाउजेंड का फाइव परसेंट ये होगी, और फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड को आप सेवेंटी फाइव हंड्रेड से डिवाइड करिएगा तो सिक्स पॉइंट सेवन टू आएगा। ये मेन पॉइंट था इस क्वेश्चन के अंदर। ये कॉस्ट आ जाएगी आपकी, का एग्रीगेट कर देना वन हंड्रेड नाइन पॉइंट सेवन टू और इनका टोटल एट लाख ट्वेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड। ये सबसे मेन पॉइंट था फिक्स कॉस्ट वाला, जो वैसे भी पता होना चाहिए। इससे पता चल जाता है कि स्टूडेंट को कॉस्टिंग किस लेवल की आती। और ये आंसर आ गया। सिमिलरली आप बी के लिए कर लेना। उम्मीद करता हूँ बात समझ में आ गई है। अभी हम पॉइंट नंबर सी करने जा रहे हैं। एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है जिसने डिस्क्लोज किया है कि उनका नेट प्रॉफिट टेन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है। ये नॉन इंटीग्रेटेड के अंदर एक चैप्टर दिया हुआ है टॉपिक रिकंसिलेशन, उसका क्वेश्चन है। और ये प्रॉफिट उनके एज पर कॉस्ट अकाउंट से है। हमेशा क्वेश्चन कॉस्ट अकाउंट के प्रॉफिट या लॉस से स्टार्ट करना। और फाइनेंशियल अकाउंट का नेट प्रॉफिट इतना है, हमें इनको दोनों को मैच करना है। ठीक है, चलिए आइए मैच करते हैं। हम को मैच करना है।
इसको तो मैं यहीं करा देता हूँ। कॉस्ट अकाउंट वाला प्रॉफिट दिया हुआ था आपको दस लाख बीस हजार। फैक्ट्री ओवरहेड अंडर एब्जॉर्ब दिया हुआ है। अंडर एब्जॉर्ब का मतलब है, मैं एक तरफ बना देता हूँ costing profit and loss account आपको समझाने के लिए, और एक तरफ बना रहा हूँ financial profit and loss account. Word लिखा है अंडर एब्जॉर्ब, एक बार समझ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे जो ओवरहेड लिखे जाते हैं कॉस्टिंग में वो एब्जॉर्ब ओवरहेड होते हैं, और फाइनेंशियल अकाउंट में जो ओवरहेड होते हैं वो एक्चुअल ओवरहेड होते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दो लाख रुपए के फैक्ट्री ओवरहेड लिखे, तो इस अंडर एब्जॉर्ब बाई एटी थाउजेंड का मतलब है कि यहाँ पे ओवरहेड का अमाउंट एक लाख बीस हजार आया है। आपको दिखाई दे रहा होगा एटी थाउजेंड कम आया है, यानी कि आपने कॉस्ट में एटी थाउजेंड कम जोड़ा है, यही अंडर एब्जॉर्ब हो। अगर आप एटी थाउजेंड ज्यादा जोड़ लेते, टू लाख एटी थाउजेंड दिखा देते, तो वो ओवर एब्जॉर्ब होता। ये तो रही बात अंडर की और ओवर की बात। अब अंडर होने से क्या हुआ, यहाँ पे जो प्रॉफिट आ रहा होगा वो थोड़ा ज्यादा आ रहा होगा यहाँ के प्रॉफिट से, फाइनेंशियल अकाउंट के प्रॉफिट। भाई उन्होंने डेबिट दो लाख किया, इन्होंने डेबिट एक लाख बीस हजार किया है, तो कॉस्टिंग वालों ने अपने प्रॉफिट में से सिर्फ एक लाख बीस हजार माइनस किए कॉस्ट के नाम पर, ओवरहेड के नाम पर, और अकाउंट्स वालों ने अपने कॉस्ट में प्रॉफिट में से दो लाख माइनस किए। तो जो काम अकाउंट्स वालों ने किया वही हमको करना है, क्योंकि हमें प्रॉफिट उनके जैसा बनाना है। उन्होंने सही किया है गलत किया है ये नहीं देखना हमको, ये सही गलत का चैप्टर नहीं है, रिकंसाइल करने का चैप्टर है। तो जो काम उन्होंने किया वही हमको करना है। उन्होंने अपने प्रॉफिट को कम किया है हमसे ज्यादा, और वो डिफरेंस है अस्सी हजार रुपए का, इसलिए हम इस अस्सी हजार को माइनस कर देंगे, जो उन्होंने किया वही हम कर देंगे। ठीक है सर। उसके बाद फाइनेंशियल अकाउंट में इतनी डेप्रिसिएशन है और हमारे अकाउंट में इतनी डेप्रिसिएशन, यानी कि उन्होंने प्रॉफिट एंड लॉस में अपनी इतनी डेबिट की है, यहाँ पे साढ़े छह लाख दिखाए हैं। कोई बात नहीं, हम भी यही अच्छा पहले एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड, पहले इसको देखते हैं, ये रह गया। यहाँ पर ये ओवर एब्जॉर्ब है, तो ओवर एब्जॉर्ब का मतलब ये है कि हमने एक लाख बीस हजार यहाँ पे ओवरहेड फालतू दिखाया है, मतलब यहाँ पे हमने सपोज करो प्रॉफिट दिखा, सॉरी ओवरहेड दिखा दिया कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस में, सपोज करो दो लाख बीस हजार, तो फाइनेंशियल अकाउंट वालों ने पता है अपने कितना दिखाया, एक लाख। मतलब फाइनेंशियल अकाउंट वालों ने अपने डेबिट में दिखाया एक लाख, हमने दिखाया दो लाख बीस हजार, तभी तो हमने एक लाख बीस हजार ज्यादा एब्जॉर्ब किया। एब्जॉर्ब का करने का मतलब होता है कॉस्ट में जो अमाउंट आपने ऐड किया है, हमने ज्यादा ऐड किया है तो ज्यादा अमाउंट दिखाया, पिछली बार कम किया था तो अस्सी हजार कम दिखाया था, अब एक लाख बीस हजार ज्यादा किया है तो ज्यादा दिखा रहे हैं। तो ये जो एक लाख बीस हजार का फालतू अमाउंट है, इससे हमारा प्रॉफिट कम हो गया है, जबकि फाइनेंशियल अकाउंट वालों का प्रॉफिट मात्र एक लाख से कम हुआ है और हमारा प्रॉफिट दो लाख बीस हजार से कम हुआ है। तो हमें तो उनके जैसा बनना है, अकाउंट्स के जैसा, तो हम ये एक लाख बीस हजार ऐड कर देंगे, ये प्लस कर देंगे। इसलिए प्लस करेंगे क्योंकि जो फाइनेंशियल अकाउंट वालों ने किया हुआ है वही हम करेंगे। उन्होंने अपने प्रॉफिट को मात्र एक लाख से कम किया और हमने दो लाख बीस हजार से कम किया, तो हमने एक्स्ट्रा एक लाख बीस हजार से कम कर दिया था, हम उसको सही करने के लिए एक लाख बीस हजार जोड़ रहे हैं। अब आती है डेप्रिसिएशन की बात। इन्होंने साढ़े छह लाख रुपए लिखे होंगे डेबिट में, तो हम भी साढ़े छह लाख माइनस कर लेंगे। और हमने लिख दिए थे साढ़े पांच लाख, जो हमने अपने वाले लिखे थे उनको प्लस कर लेंगे और जो फाइनेंशियल अकाउंट वालों ने लिखे थे वही माइनस कर लेंगे। Interest on investment not included in cost account. Investment पे इंटरेस्ट मिलता है, लोन पे इंटरेस्ट दे, इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्ट मिला। फाइनेंशियल अकाउंट वालों ने क्या किया, ये इंटरेस्ट अपने क्रेडिट में लिख लिया। क्रेडिट में लिखने से क्या होगा, उनका प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगा। हमने तो नहीं करा प्रॉफिट इंक्रीज, कर लो प्लस कर लो एक लाख बयानवे हजार। Income tax provided, provision for income tax जिसे बोलते हैं, ये फाइनेंशियल अकाउंट वालों ने डेबिट किया होगा, हमने नहीं किया। डेबिट करने से मतलब प्रॉफिट कम करना, क्रेडिट करने का मतलब है प्रॉफिट बढ़ाना। तो उन्होंने अपना प्रॉफिट घटा लिया, हम भी घटा लेंगे, एक लाख आठ हजार रुपए माइनस कर लेंगे। जिस चीज को मैं ब्रैकेट में दिखा रहा हूं वो सब चीजें माइनस होंगी, एक लाख आठ हजार। और एक बात याद रखना हमेशा, कुछ भी हो जाए इसको आप ऐसे ही करेंगे, ऊपर चाहे दस लाख बीस हजार जो अमाउंट है वो प्रॉफिट का अमाउंट हो या लॉस का अमाउंट हो, प्रॉफिट है तो ऐसे ही छोड़ दो, लॉस है तो ब्रैकेट में। फिलहाल प्रॉफिट दिया हुआ था तो हमने ऐसे ही कर लिया। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन लोन है, जैसे मैंने अभी बताया था, लोन पे इंटरेस्ट दिया जाता है, इसका मतलब है प्रॉफिट एंड लॉस वालों ने अपने अकाउंट में डेबिट किया हुआ होगा फोर लाख नाइन्टी थाउजेंड, हमने नहीं किया है, हम भी अभी कर लेंगे कब। ट्रांसफर फीस ये क्रेडिट हुई है, शेयर्स पे मिलती है, फाइनेंशियल बुक में क्रेडिट हो चुकी है, क्रेडिट करने से उन्होंने अपना प्रॉफिट बढ़ाया होगा, हम भी बढ़ा लेंगे अपना प्रॉफिट, तो हम प्लस कर लेंगे। जिस कारण से भी फाइनेंशियल अकाउंट वालों ने अपना प्रॉफिट बढ़ाया है, हम भी प्रॉफिट बढ़ाएंगे, उन्होंने कम किया है तो हम भी कम करेंगे, बस सिंपल लॉजिक है। क्रेडिट हुआ है स्टोर्स एडजस्टमेंट ट्वेंटी एट थाउजेंड, उन्होंने बढ़ाया, हम भी बढ़ा लेंगे, उनको डिविडेंड मिला है, उन्होंने बढ़ाया, हम भी बढ़ा लेंगे। आपका आंसर आपके सामने होगा और ये आंसर आ जाएगा six lakh ninety four thousand. ठीक है, ये हो गया जी। अब आते हैं डी पार्ट पर। ये मटेरियल का क्वेश्चन है, ठीक है, reorder quantity, reorder level, maximum level, minimum level और एवरेज स्टॉक लेवल बता रहे हैं। दस हजार यूनिट हम एक प्रोडक्ट के एक महीने में बना रहे हैं। ये दो सौ रुपये हमको ओ दिया हुआ है ordering cost, purchase price of material twenty rupees है, reorder period four to eight week है, कंजम्पशन ऑफ रॉ मटेरियल है दो सौ किलोग्राम से लेकर नौ सौ किलोग्राम तक, यानी कि हमारी जो मिनिमम कंजम्पशन है मटेरियल की वो 200 किलोग्राम है। मैक्सिमम कंजम्पशन जो है वो 900 किलोग्राम है। तो बेटा एवरेज कंजम्पशन हो गई हमारी, इन दोनों को जोड़कर दो से डिवाइड कर दो, 900 प्लस 200 डिवाइड बाई 2, 550 केजी हो गई। और ये सारी कंजम्पशन पर वीक दी है हमको, पर वीक। बच्चों आप लोग क्या गलती कर रहे होंगे, अगर किसी को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा होगा, वो इसको ए निकालने के लिए, ए निकालने के लिए 10,000 को 12 से मल्टीप्लाई कर रहे होंगे, वो गलत है। ये प्रोडक्ट की क्वांटिटी दी और चैप्टर है मटेरियल का, तो मटेरियल के बारे में तो ये सब डिटेल दी हुई है। तो इस क्वेश्चन में ए निकालने के लिए आप 550 किलोग्राम को, जो कि एवरेज कंजम्पशन है या नॉर्मल कंजम्पशन है, उसको 52 से मल्टीप्लाई करना, वो आपकी एनुअल कंजम्पशन आएगी। और आपकी एनुअल कंजम्पशन जो है वो आ जाएगी 28,600 किलोग्राम। उसके बाद आप रीऑर्डर क्वांटिटी निकालना, यानी कि EOQ, reorder level, maximum minimum average stock level, वो सब आपको निकालना आता है, तो इसको मैं फर्दर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। फिर भी किसी को क्वेरी हो तो डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल दिया जाएगा, आप कभी भी क्वेरी पूछ सकते हैं। आइए अब क्वेश्चन नंबर 2 है, ये फुल क्वेश्चन है किस चीज़ का, ये बजट का क्वेश्चन एक तरीके से। JD limited produces and markets a very popular product called X. The company is interested in presenting its budget for the first quarter of 2023. Following information, important question exam के लिए। देखिए, following informations are made available for this purpose. It expects to sell 50,000 bag of X during first quarter of 2023 at the selling price of 900 per bag. ठीक है, हर एक बैग को बनाने के लिए, बैग ऑफ एक्स को बनाने के लिए हमको मटेरियल चाहिए 2.5 किलोग्राम, ठीक है, जिसका नाम वाई है, और 7.5 किलोग्राम एक और मटेरियल चाहिए जिसका नाम जेड है। यानी कि हमको दो मटेरियल चाहिए, एक वाई चाहिए और एक जेड, तब जाके एक बैग बनेगा एक्स का। मतलब एक्स बनाने के लिए दो मटेरियल लगेंगे, एक वाई लगेगा और एक जेड लगेगा। वाई 2.5 केजी और जेड 7.5 केजी। यहाँ पे स्टॉक का लेवल दिया हुआ है, ये फिनिश गुड का स्टॉक दिया हुआ है ओपनिंग क्लोजिंग का, क्वार्टर का, और ये मटेरियल का दिया हुआ है ओपनिंग क्लोजिंग का, और ये एम्प्टी बैग दिए हुए हैं, यानी कि खाली बैग जो पैकिंग के काम आएंगे प्रोडक्ट एक्स को पैक करने के। वाई की कॉस्ट मटेरियल की 120 है, जेड की 20 है, एम्प्टी बैग की कॉस्ट 80 रुपए है। It requires 9 minute of direct labour. अच्छा, 9 मिनट लगते हैं डायरेक्ट लेबर के to produce and fill one bag of X. X का एक बैग बनाने और भरने में 9 मिनट लगते हैं, और हम लेबर को 50 रुपए देते हैं एक घंटे के। इसका मतलब है पचास रुपए हम देते हैं वर्कर को साठ मिनट के। तो अगर मैं पचास रुपए को साठ मिनट से डिवाइड कर दूं और नौ मिनट से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा कि मैं एक वर्कर को एक्स के लिए एक बैग बनाने के लिए कितनी पेमेंट करता हूं। तो ये आ जाएगा आपका 45 को 45 को 6 से डिवाइड कर देना, साढ़े सात रुपये आएगा। यानी कि हम एक वर्कर को साढ़े सात रुपये देते हैं एक यूनिट, एक यूनिट ऑफ बैग एक्स का बनाने का, मतलब एक बैग बनाने का। इसके अलावा वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट हमारी 45 आती है, फिक्स कॉस्ट हमारी 30 लाख आती है, सेलिंग के खर्चे हमारे 5% है सेल्स के, फिक्स एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस हमारे बीस लाख पचास हजार है। बेटा 9 मिनट लिखा है ना एक बैग को बनाने के लिए, दोबारा बता रहा हूँ, पचास रुपए एक घंटे के देते हैं, यानी कि पचास रुपए एक घंटे का मतलब साठ मिनट के देते हैं। तो पचास को मैं साठ से डिवाइड कर दूंगा, एक मिनट की लेबर कॉस्ट आ गई। नौ मिनट से मल्टीप्लाई करूंगा तो नौ मिनट की लेबर कॉस्ट आ गई, और नौ मिनट में एक बैग बन जाता है, तो नौ मिनट में जो भी पैसे दोगे वो एक बैग, बैग बनाने की लेबर कॉस्ट हो जाएगी। जी ठीक है सर, आगे सुनिए, आगे हमसे क्या कहा है कंप्यूट करने को। हमसे कहा है कि प्रिपेयर करिए एक production budget for the said period. हमको प्रोडक्शन बजट बनाना है। बना सकते हैं जी प्रोडक्शन बजट? हाँ बना सकते हैं, हम बिल्कुल बना सकते हैं। प्रोडक्शन बजट का मतलब होता है सेल्स, जो कि हमको पचास हजार बैग की सेल दी हुई है, आप देख सकते हैं, प्लस क्लोजिंग स्टॉक जो हमको मेंटेन करना है वो दिया हुआ है फिनिश गुड का ग्यारह हजार, माइनस ओपनिंग स्टॉक वो हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है पंद्रह हजार, ये माइनस कर देंगे तो हमें पता चल गया हमको प्रोडक्शन करना है फोर्टी सिक्स थाउजेंड बैग। ये आ गया, ये फर्स्ट पार्ट का आंसर हो गया। आइए सेकंड देखते हैं क्या पूछा है। Prepare raw material purchase budget. Y और जेड जो दो रॉ मटेरियल है और एम्प्टी बैग तीसरा मटेरियल है। एक दो तीन, तीन चीजें चाहिए। तो बताइए क्वांटिटी में भी और रुपीस में भी कि मटेरियल कितना कितना लगेगा। तो इसके लिए मैं आपको समझा देता हूं। ऐसे एक टेबल बनाना आप, जिसमें तीनों मटेरियल दिखाना। एक का नाम Y है, एक का नाम Z है और एक एम्प्टी बैग्स। मैं किसी एक को बता रहा हूं, आप देख लो। रिक्वायरमेंट पर यूनिट, मतलब एक यूनिट बनाने में कितनी रिक्वायरमेंट है, जैसे इसमें ढाई के जी लगता है, वाई ढाई के जी, ये साढ़े सात के जी, और ये एक यूनिट लगेगा, एक बैग लगेगा पैक करने के, ठीक है। तो टोटल रिक्वायरमेंट कितनी हो जाएगी सर, जितना बनाएंगे हम, टोटल हमको बनाने हैं फोर्टी सिक्स थाउजेंड बैग, ये ऊपर आया है फर्स्ट पॉइंट में, ये रहा।
और एक बैग बनाने में ढाई किलो वाई का। ऐसी forty six thousand into seven point five, forty six thousand into one कर देना। टोटल रिक्वायरमेंट आ गई एक लाख पंद्रह हज़ार के जी। ऐसी यहाँ पे भी कुछ रिक्वायरमेंट आ जाएगी, यहाँ पे भी आ जाएगी। यहाँ पे forty six thousand into seven point five कर देना, यहाँ पे forty six thousand into one कर देना। टोटल रिक्वायरमेंट में आप क्लोजिंग स्टॉक जोड़ देना। क्लोजिंग स्टॉक है रॉ मटेरियल का, इसका वाई का छब्बीस हज़ार, यहाँ पे जेड का जुड़ेगा, यहाँ पर बैग का जुड़ेगा। इसमें से माइनस कर देना opening stock. Opening stock thirty two thousand है। मैं ये मान के चलता हूँ ये कॉन्सेप्ट्स आपको पता है, ठीक है ना। परचेज क्वांटिटी आ गई आपकी वन लाख नाइन थाउजेंड और हमसे कहा है इसमें कॉस्ट है आपकी एक सौ बीस रुपये पर किलोग्राम, तो ये तो यूनिट्स में आ गया एक लाख नौ हज़ार किलोग्राम। और वैल्यू में निकालने के लिए कॉस्ट ऑफ परचेज को वैल्यू में निकालने के लिए एक लाख नौ हज़ार को वन ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देना। सिमिलरली आप वाई और वाई का तो निकाल दिया, सिमिलरली आप जेड और एम्प्टी बैग के लिए भी निकाल देना, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद देखिए बेटा तीसरा budgeted variable cost to produce one bag of X. हमको साथ में वेरिएबल कॉस्ट भी बतानी है, वो भी बता देंगे। वेरिएबल कॉस्ट बताने के लिए सबसे पहली वेरिएबल कॉस्ट है रॉ मटेरियल कॉस्ट, उसमें वाई लगेगा, जेड लगेगा, बैग लगेगा। वाई ढाई किलो एक सौ बीस रुपये किलो, जेड साढ़े सात किलो बीस रुपये किलो, एम्प्टी बैग अस्सी रुपये का, ये तीन सौ रुपये का मटेरियल, ये एक सौ पचास का, ये अस्सी रुपये का। उसके बाद लेबर कॉस्ट लगेगी पर यूनिट, और मैंने आपको बताया था पचास रुपये लेबर कॉस्ट है साठ मिनट की, तो नौ मिनट की हो जाएगी साढ़े सात रुपये। वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड आपको दिए हुए हैं फोर्टी फाइव। अच्छा, इस थर्ड पॉइंट में भी बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होंगे। यहाँ देखिए, यहाँ दिखा है वेरिएबल कॉस्ट, बच्चे पता है इसका आंसर क्या लिख देंगे डायरेक्ट फोर्टी फाइव। बेटा फोर्टी फाइव जो है ना वो आंसर नहीं है, वो तो आपको वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड दिया है और ओवरहेड कॉस्ट का पार्ट होती है, यहाँ कॉस्ट पूछा है। अगर पूछता ना ओवरहेड तो फिर फोर्टी फाइव होता आंसर, मगर ये होता फिर आंसर अगर ओवरहेड पूछता, बट अब तो कॉस्ट पूछी है, तो जो जो कॉस्ट पर यूनिट लगेगी वो सारी वेरिएबल कॉस्ट है। ये हो गई आपकी five eighty two rupees fifty पैसे, ये है आपकी वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट या पर पर बैग। लास्ट पूछा है नेट इनकम फर्स्ट क्वार्टर की, आप देख सकते हैं नेट इनकम फर्स्ट क्वार्टर की पर यूनिट में भी बताइए और टोटल भी बताइए, बता देंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं। नेट इनकम पूछा है हमसे, ठीक है। पर्टिकुलर्स।
पर बैग और बेटा टोटल, ठीक है। यहाँ पे सेल वैल्यू ले लीजिए 900 पर बैग, इंटू कर दीजिए सेल वैल्यू जो भी है, पचास हज़ार बैग है, ठीक है, तो यहाँ पे कर दीजिएगा पचास हज़ार इंटू में नौ सौ, minus variable cost. Variable cost में प्रोडक्शन कॉस्ट जो भी आपने थर्ड पार्ट में निकाली है 582.5। एडमिनिस्ट्रेशन एंड सेलिंग की भी वेरिएबल कॉस्ट है जो कि पाँच परसेंट है सेलिंग प्राइस का, नौ सौ रुपये का पाँच परसेंट, ये नौ सौ रुपये, इसका पाँच परसेंट फोर्टी फाइव आएगा, ठीक है। तो ये माइनस कर दीजिएगा तो बेटा कंट्रीब्यूशन आ जाएगा। कंट्रीब्यूशन आ गया दो सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे और पचास हज़ार बैग का कंट्रीब्यूशन आ गया ये एक करोड़ छत्तीस लाख पच्चीस हज़ार। इसमें से माइनस कर दीजिएगा fix cost. Fix cost per unit में नहीं लिखी जाएगी, वो हमेशा टोटल में लिखी जाती है अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए। और सर लिखना चाहें लिख देना, लिख सकते हैं सर, हाँ तीस लाख जैसे है ना, तो तीस लाख को पचास हज़ार से डिवाइड करके लिख देना अगर लिखना चाहें, आप खुद देख लेना कितनी ज़्यादा आएगी फिर वो, ठीक है ना, आपको खुद ही लगेगा हम गलत कर रहे हैं। सर हम आपकी बात नहीं समझे, मैं समझाता हूँ बेटा, मैं ये कह रहा हूँ तीस लाख को अगर आप पचास हज़ार से डिवाइड करके लिखोगे, देखना कितना आएगा, चार जीरो से चार जीरो कैंसिल हो गई, यानी कि यहाँ तीन सौ रुपये पर यूनिट लिखोगे तो दो सौ बहत्तर रुपये में से तीन सौ माइनस करोगे तो निगेटिव आंसर आ जाएगा, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। ऐसे नहीं करना, हमको टोटल में से माइनस करना, इसलिए कभी भी ये मार्जिनल कॉस्टिंग का कॉन्सेप्ट है, कभी भी हम पर यूनिट माइनस नहीं करते हैं फिक्स कॉस्ट को, ठीक है, जोड़ सकते हैं, माइनस करने में गड़बड़ हो जाएगी, नेट इनकम होगी। ये हो गया हमारा। आइए अब हम का बी पार्ट करते हैं। ये दस नंबर का क्वेश्चन था जो कि समझाने में देर लग रही है, अगर आपको आता है तो इससे कम टाइम में हो सकता है। X limited K limited has the following expenditure for the year ended thirty first March दो हज़ार तेईस। रॉ मटीरियल, अच्छा यहाँ पे हम वो बनाएँगे, क्या बोलते हैं उसको, कॉस्ट शीट। तो मैं इसमें कुछ पॉइंट समझा देता हूँ, बाकी आपको आता है। सबसे पहले एक नंबर पे ये आ जाएगा जो वैल्यू दी है, उसमें ये जुड़ जाएगा freight inward. Freight inward material purchase करने की जो कॉस्ट होती है, ये ऑर्डरिंग कॉस्ट का पार्ट होता है और इसे हम कॉस्ट में जोड़ते हैं। इसके अंदर हम क्या करेंगे, ये जो ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक दिया होगा हमें क्वेश्चन में मटेरियल का, वो ऐड और लेस करेंगे। ये दिया हुआ है ना ओपनिंग स्टॉक, ऐसे ही नेक्स्ट पेज पर यहाँ पर क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है, आप देखिए ये दिया, ये दिया हुआ, इनको ऐड और लेस करेंगे।
तो ये फॉर्मेट पर बेस्ड क्वेश्चन है, फिर भी मैं बता रहा हूँ इसको। उसके बाद बेटा आप वेजेस पेड इसमें जोड़ देंगे टू वर्क फैक्ट्री वर्कर्स, ठीक है, उनतीस लाख बीस हज़ार। रॉयल्टी ये डायरेक्ट एक्सपेंस में आएगा, royalty. Amount paid for power and fuel ये डायरेक्ट एक्सपेंस में आएगा क्योंकि ये रिलेटेड टू प्रोडक्शन है, ये डायरेक्ट एक्सपेंस में आएगा। और इसके बाद जॉब चार्जेस हैं जो जॉब वर्कर को दिए गए, ये भी डायरेक्ट एक्सपेंस है। इसके बाद आपका है यहाँ तक ऐड करने के बाद, ऐड लेस करने के बाद, लेस कह रहा हूँ मैं क्लोजिंग स्टॉक को, ये सब करने के बाद प्राइम कॉस्ट आ जाएगा। उसके बाद आपको वर्क ओवरहेड लिखने हैं, ये आपका फैक्ट्री ओवरहेड का पार्ट है, ठीक है। और रिपेयर मेंटेनेंस जो प्लांट एंड मशीनरी है वो फैक्ट्री ओवरहेड का पार्ट है। सिमिलरली जो इंश्योरेंस प्रीमियम है ये फैक्ट्री ओवरहेड का पार्ट है, ठीक है। जो डेप्रिसिएशन है ऑफिस बिल्डिंग की, ये आपके एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड में आएगा। जो सेल्स ऑफिस बिल्डिंग की डेप्रिसिएशन है ये आएगा आपके सेल्स ऑफिस बिल्डिंग वाली डेप्रिसिएशन, रिपेयर मेंटेनेंस सॉरी, ये, ये आएगी सेलिंग ओवरहेड में। और ये इंश्योरेंस है फैक्ट्री बिल्डिंग का, इंश्योरेंस है ये फैक्ट्री बिल्डिंग का, ये भी आपके आ जाएगा फैक्ट्री ओवरहेड। तो ये दोनों चीज़ें फैक्ट्री ओवरहेड में आएंगी। इसके अलावा ये expenses paid for quality control and ये, ये फैक्ट्री ओवरहेड में आएगी। रिसर्च एंड डेवलपमेंट की कॉस्ट है ये, ये ना बेटा, ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट और ये वाली कॉस्ट, इसके बारे में बात कर रहा हूँ। ये ऐड होगी फैक्ट्री कॉस्ट में, ये ना ऑफिस ओवरहेड होगा ना सेलिंग ओवरहेड होगा, ये ऐड होगा। ये चार आइटम होते हैं जो ऐड होते हैं और एक आइटम होता है जो लेस होता है। इसके अलावा एक पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट दिखाई दे रहा होगा आपको, ठीक है, एक, हाँ देखिए ये, ये एक मिनट, ये nine number expenses paid for quality control check activity, research and development और आपका ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट, हाँ ये दो चीज़ें, रिसर्च डेवलपमेंट और ठीक है। ये जो पॉल्यूशन वाला है ये, ये जाएगा फैक्ट्री ओवरहेड में, ये एक्सपेंसिव पॉल्यूशन कंट्रोल एंड ये जाएगा फैक्ट्री ओवरहेड में, और ये दोनों चीज़ें ऐड होंगी फैक्ट्री कॉस्ट में, ना ये ऑफिस ओवरहेड होगा ना ये सेलिंग ओवरहेड में जाएगा, ये फैक्ट्री कॉस्ट में ऐड होगा। मतलब प्राइम कॉस्ट में फैक्ट्री ओवरहेड ऐड करने के बाद उसमें दोनों चीज़ें ये ऐड होंगी। वो ऐड होने के बाद रियलाइजेबल वैल्यू दी हुई है एक आपको, अ, स्क्रैप की, वो माइनस होगी। नेक्स्ट पेज पे दी हुई रही, इसे माइनस करना है। जो मैंने अभी बताया ना फैक्ट्री कॉस्ट में दो चीज़ें ऐड होंगी, उसके बाद ये माइनस कहाँ से, फैक्ट्री कॉस्ट। कुल मिला के ये जो पूरा क्वेश्चन है ना, ये आपके जो कॉस्ट शीट का फॉर्मेट दिया हुआ है, जिसको उसके बारे में जानकारी वही बता सकता है। और इसे इसमें prime cost, factory cost, cost of production, cost of goods sold और कॉस्ट ऑफ सेल्स, पांच सेगमेंट में आपको आंसर दे। तो इसके बारे में मैंने जो बताना था वो मैंने आपको बता दिया है। जो मेन मेन बात थी, जैसे इसमें एक है fees paid to independent director, ये वाला, ये, ये आपका एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड है। Performance bonus paid to sales, ये सेलिंग ओवरहेड है। Primary packing necessary for finish, redistribution of finish, ये वाला, ये सॉरी ये नहीं, ये तो टोटल था, ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड है। और ये जो primary packing necessary to maintain quality है, ये प्राइमरी पैकिंग कॉस्ट है, ये ऐड होगी, ये ऐड होगी फैक्ट्री कॉस्ट में। तो फैक्ट्री कॉस्ट में क्या क्या ऐड होगा, एक ये ऐड होगा और ये 11 और 12 नंबर पॉइंट ऐड होंगे, और सेल वैल्यू ऑफ स्क्रैप जो है वो लेस होगी। ये कुछ बातें थी जो बतानी आपको ज़रूरी थी इस क्वेश्चन के अंदर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है जो कि 10 मार्क्स का एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग का है। इसको मैं अच्छे से समझा देता हूँ। इसमें आपको ये दी है एक्टिविटी और ये इनके ड्राइवर दिए। जैसे 18,42,000 है, इसका कॉस्ट ड्राइवर आपको नंबर ऑफ ऑर्डर में दिया है 1200, तो यहाँ पे आप कॉस्ट पर एक्टिविटी निकाल लें और कुछ भी ना करें, इसी को छाप दें, इसको एक नंबर डाल दें, इसको 2 नंबर डाल दें, और कॉस्ट पर एक्टिविटी निकालने के लिए फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड कर दें। 18 लाख को 42,000 को 1200 डिवाइड कर दें, 1535 आएगा। ऐसी 8.5 लाख को 1240 से डिवाइड कर दें, 685.48 आएगा, एंड सो ऑन। यानी कि मेंटेनेंस जो है उसको मेंटेनेंस आर से डिवाइड कर दें, सेटअप को नंबर ऑफ सेटअप से डिवाइड कर दें, इंस्पेक्शन को सबको डिवाइड करते चले जाएं। यहाँ 139.94, यहाँ 628.97, यहाँ 242.86 आएगा।
इसके बाद ये आपने कैलकुलेशन कर ली। अच्छा, ये हम पहले से निकाल के रख लेते हैं, ये एक तरीके का रिकवरी रेट होता है, ये जो कॉस्ट पर एक्टिविटी निकालते हैं। मैंने एमटीपी वन में भी इस क्वेश्चन को समझाया इसी तरह के। कंपनी ने टोटल बैच जो प्रोड्यूस किए हैं वो 7600, मटेरियल इतने का खर्च है, लेबर इतने का खर्च है, और यूसेज एक्टिविटी कुछ ऐसी ऐसी है, मटेरियल के ऑर्डर इतने हैं, मटेरियल मूवमेंट इतनी है, मेंटेनेंस आवर इतने हैं, सेटअप इतने, ये इतने। ये जो आपके रेट आए ना, ये रेट, इसकी मल्टीप्लाई, जैसे ये वाला रेट है, इसकी मल्टीप्लाई हम इस, इससे करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई यानी कि इसकी इससे करेंगे और इसकी इससे करेंगे। जब कॉस्ट शीट बनाएंगे एब्जॉर्ब ओवरहेड निकालने के, तो जब आप कॉस्ट फॉर द बैच बनाएंगे, इसकी कॉस्ट बनाएंगे, तो उसमें मटेरियल की कॉस्ट सबसे पहले लिख देना ये अमाउंट, वेजेस लिख देना ये, और जब ओवरहेड लिखना तो this multiply by this, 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 वो फैक्ट्री ओवरहेड हो जाएंगे, उनको जोड़ देना, टोटल कॉस्ट आएगी, 7600 से डिवाइड कर देना, कॉस्ट पर यूनिट हो जाएगी। हो गया क्वेश्चन, यही बताना था। कैलकुलेट कॉस्ट ड्राइवर रेट, ये रहा कॉस्ट ड्राइवर रेट जिसको मैंने कॉस्ट पर एक्टिविटी का, और टोटल और यूनिट कॉस्ट बतानी थी। This plus this prime cost, फिर लिखना है फैक्ट ओवरहेड। ओवरहेड में सबसे पहले मटेरियल ऑर्डर 56 इंटू दिस, फिर मटेरियल मोमेंट ये इंटू ये, ये इंटू ये, ये इंटू ये, टोटल कर देना, total cost number of unit से डिवाइड कर देना, कॉस्ट पर यूनिट हो जाएगी। ये हो गया आपका। इसका सेकंड पार्ट है, ये 5 नंबर का है, वो 5 नंबर का था ऊपर वाला पार्ट भी, और यहाँ दे रखा है the following figures are related to KG limited for the year ending 31 March 2023। Sales दिया है 48,000 यूनिट, सेलिंग प्राइस 400, पीवी रेशियो इतना, ब्रेक इवन सेल इतना, फिक्स कॉस्ट बतानी है। तो बेटा हमें साफ साफ दिया हुआ है कि हमारी जो ब्रेक इवन सेल है वो सेल्स का 50% है, 48,000 हमारी सेल है तो सेल का 50% हो गया 24,000, सिंपल। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि मा-, मार्जिनल कॉस्टिंग में जो दिया हो ना उसी से क्वेश्चन शुरू करो। आपको ब्रेक इवन सेल दिया है और ब्रेक इवन सेल पे टारगेट होता है fix cost divide by PV ratio, है ना, ये होता है टारगेट। मगर यहाँ जो ब्रेक इवन सेल है बेटा वो रुपीस में नहीं है, यूनिट्स में, इसलिए यहाँ पे आप एक थोड़ा सा चेंज करना, पीवी रेशियो की जगह कंट्रीब्यूशन पर यूनिट कर देना। अगर ये 24,000 यूनिट की जगह वैल्यू होती, 24,000 रुपए होता, तो फिर यहाँ मैं पीवी रेशियो लिखता। यूनिट है तो कंट्रीब्यूशन पर यूनिट लिखेगा। ब्रेक इवन सेल कितना दिया है सर, 24,000 यूनिट। फिक्स कॉस्ट सर मुझे पता नहीं, ठीक है ना। ब्रेक इवन पॉइंट मैं कंट्रीब्यूशन पर यूनिट मैं निकाल सकता हूँ सर, कैसे? ये 400 रुपये सेलिंग प्राइस है, पीवी रेशियो 25% है, 400 रुपये को पीवी रेशियो से मल्टीप्लाई करोगे आपका कंट्रीब्यूशन पर यूनिट आ जाएगा। ऐसा करने से फिक्स कॉस्ट हो जाएगी। दूसरा आपको क्या बताना है? प्रॉफिट। प्रॉफिट कैसे बताते हैं? सेल्स पे आपका टारगेट होता है fix cost plus profit upon में पीवी रेशियो या कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। सर कंट्रीब्यूशन क्यों लिख रहे हो? क्योंकि सेल्स यहाँ यूनिट में है, तो जब सेल यूनिट में हो कोई सी भी सेल, तो आप हमेशा कंट्रीब्यूशन पर यूनिट लिखें। वो अभी निकाला था सौ रुपये, फिक्स कॉस्ट आपको दी हुई थी सर, निकाल लेंगे, फिक्स कॉस्ट यहाँ पहले पार्ट में आ जाएगी, बस फिर प्रॉफिट निकाल लेना। वो फिक्स कॉस्ट जो यहाँ पे आएगी इस कैलकुलेशन में, वो यहाँ उठा के रख देना, आंसर आ जाएगा। नंबर ऑफ यूनिट बताना है to be sold to earn a net income 25% on cost. कोई बात नहीं बेटे, अगर हमें पता है कि सेल्स हमारी क्या है, फिक्स कॉस्ट क्या है, प्रॉफिट क्या है, तो हम नहीं निकाल सकते सर, कर सकते। आइए, हमसे कहा है कि नेट इनकम पर 25%, मतलब हमें नंबर ऑफ यूनिट बताने to be sold, to be sold यानी कि सेल निकालनी है। सेल निकालने के लिए फिक्स कॉस्ट प्लस प्रॉफिट लेते हैं और अपॉन में लेते हैं कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। सेल यहाँ यूनिट्स में निकालनी है, नंबर ऑफ यूनिट मैंने एज्यूम कर ली एक्स, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट मेरा आ चुका है सौ रुपये, फिक्स कॉस्ट मेरी फर्स्ट पार्ट में आ चुकी होगी। क्या मैं प्रॉफिट नहीं निकाल सकता? कह रहे हैं प्रॉफिट जो लेना है वो पच्चीस परसेंट लेना है कॉस्ट का। बेटा कोई चीज़ कॉस्ट की पच्चीस परसेंट होती है ना, यानी कि वन बाई फोर, तो सेल का वन बाई फाइव होती है, यानी कि ट्वेंटी परसेंट। ठीक है, तो सेल कितनी है जरा समझना, मैं इस वाले पार्ट को एक बार समझा देता हूँ। सेल इज इक्वल टू होता है fix cost plus profit upon में दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो कंट्रीब्यूशन पर यूनिट या पीवी रेशियो। मैं पीवी रेशियो लिख लूँ तब भी आंसर आ जाएगा, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट लिख लूँ तब भी आंसर आ जाएगा, और एक थोड़ा सा चेंज रखना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पीवी रेशियो लिखता हूँ, जो कि मुझे क्वेश्चन में दी है पच्चीस परसेंट, लिख तो लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ सेल्स जो है ना वो रुपीज में लिखना होगा, यूनिट्स में नहीं लिखना होगा। क्वेश्चन में सेल यूनिट में दी है, अगर मैं रुपीज में भी निकाल सकता हूँ फोर्टी एट थाउजेंड को फोर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके, तो रुपीज में आ जाएगी। ये सेल आ गई रुपीज में। फिक्स कॉस्ट आपका प-, फर्स्ट पार्ट में आ चुका होगा, और प्रॉफिट कह रहा है कि हमको जो निकालना है ना प्रॉफिट, वो इस सेल्स का साफ कह दिया है, इस सेल्स का वो निकालना है हमको, अ, पच्चीस परसेंट। मैं एक चीज़ गलत बोल रहा हूँ बेटा, मैं वापस से बताता हूँ, मैं थोड़ा सा गलत बोल गया बेटा। मुझे नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड निकालने, यानी कि मुझे ये यूनिट दिए नहीं है, निकालने हैं, नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड निकालने। फोर्थ पॉइंट में दोबारा देखो बेटा, नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड निकालने और इतने यूनिट निकालने कि मेरा प्रॉफिट हो, और प्रॉफिट इतना हो कि वो कॉस्ट का पच्चीस परसेंट हो। तो देखो हम कैसे करेंगे, सेल निकालना है मुझको यूनिट्स में, मैं यहाँ फिक्स कॉस्ट ले लेता हूँ जो कि फर्स्ट पार्ट में आएगी। आइए कैलकुलेट भी कर देता हूँ। फिक्स कॉस्ट आएगी आपकी फर्स्ट पार्ट में 24 लाख, ठीक है। प्रॉफिट लेना है मुझको सेल्स का 20%। सर वो तो 25% लिखा था बेटा, वो लिखा था कॉस्ट का, यहाँ मैं सेल्स का लिख रहा हूँ। ये है कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, मैं इसको एक्स मान लेता हूँ, ये अपॉन में 100 हो गया कंट्रीब्यूशन। ये 24 लाख है, क्या नाम फिक्स कॉस्ट। सेल्स है चार सौ रुपये का एक यूनिट, एक्स यूनिट चार सौ एक्स के इंटू में बीस परसेंट, सेल्स का बीस परसेंट ये अमाउंट है और ये जो सेल लिखा हुआ है ये यूनिट है। सौ की मल्टीप्लाई एक्स में करो बेटा, ये सौ एक्स आएगा, इधर चौबीस लाख आएगा और चार सौ एक्स का बीस परसेंट हो जाएगा अस्सी एक्स। एक्स की वैल्यू निकाल देना बेटा, कितना आएगा, एक्स की वैल्यू निकाल दो, एक्स की वैल्यू कोई बताएगा बेटा मुझे कितना आएगा? बीस से डिवाइड कर दें तो एक लाख बीस हजार यूनिट। गलत कैसे आ सकता है यार हमारा? हाँ ठीक आ रहा है, एक लाख बीस, बिल्कुल सही आ रहा है, यही आएगा। मैं दोबारा बता देता हूँ, इसमें ये यूनिट पूछे थे मुझसे, यूनिट क्वेश्चन में दिए नहीं थे, मैंने एक्स मान ली। अगर एक्स यूनिट बिकेंगे तो चार सौ रुपये की टोटल सेल हो जाएगी चार सौ एक्स, उसका बीस परसेंट प्रॉफिट। तो ये प्रॉफिट की जगह लिखा है, ये जो मैंने ये लिखा है ना, ये वाला ब्रैकेट, ये प्रॉफिट की जगह लिखा है। फॉर्मूला होता है fix cost plus profit upon में कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, ठीक है। उम्मीद करता हूँ बात समझा दी है मैंने। और कौन सा पार्ट था जी, एक बार देख लेते हैं और क्या रह गया है। ये B part, ABC Limited operates a simple chemical to convert a single material into three separate item as X, Y, Z. All three products are separated simultaneously at split off point. बेटा ये जॉइंट प्रोडक्ट बाई प्रोडक्ट का क्वेश्चन पूछा है। जो लोग हमसे पढ़े हुए हैं वो जानते हैं कि हमारी बुक, बुक में भी सेम क्वेश्चन है ये। मैं इसको डायरेक्ट आंसर से भी समझा सकता हूँ, मगर मैं समझाना चाहता हूँ। ये आपको दी हुई है जॉइंट कॉस्ट, ये रही जॉइंट कॉस्ट, ये है साढ़े बारह लाख रुपए। और इसमें कह रहा है कि आप इसको बांटिए एनआरवी मेथड से, नेट रियलाइजेबल वैल्यू मेथड से। तो देखिए नेट रियलाइजेबल वैल्यू निकलती कैसे है, सेल्स वैल्यू में से अगर फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट माइनस कर लें। तीन प्रोडक्ट हैं, मैं जल्दी से बता देता हूँ, एक्स वाई जेड। सबसे पहले आप एनआरवी निकालिए और एनआरवी होती है सेल्स वैल्यू minus further processing cost. ठीक है, तो आप क्या करो, सबसे पहले यहाँ सेल्स वैल्यू लिख दो। सेल्स वैल्यू लिखने में ना बच्चे क्या करेंगे, 186 टन की 3000 से मल्टीप्लाई कर देंगे, बस यही गलती करेंगे। जब भी आप ज्वाइंट कॉस्ट को बांटें तो नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड को सेलिंग प्राइस से मल्टीप्लाई ना करें, उसे सेल्स वैल्यू नहीं कहते। सेल्स वैल्यू यहाँ आप हमेशा आउटपुट की सेल्स वैल्यू लिखें, यानी कि ये यूनिट और ये यूनिट, ये टोटल है 366 टन, ये यूनिट और ये यूनिट, ये है 587 टन, ये यूनिट, ये यूनिट, ये 761, और इनको आप सेलिंग प्राइस से मल्टीप्लाई करिए, जो क्वेश्चन में दिए हुए हैं ये रहे। ये जो आएगा ये सेल्स है, इसमें से आप फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट माइनस करिए, इसकी कुछ नहीं है, इसकी है सिर्फ जेड की छः लाख बीस हज़ार, वो माइनस कर देंगे तो ये एनआरवी आ जाएगा। फिर इस एनआरवी में यहाँ कुछ ना कुछ एनआरवी का अमाउंट आएगा, शेयर इन जॉइंट कॉस्ट कर दीजिए, शेयर इन जॉइंट कॉस्ट को इस एनआरवी की रेशियो में बांट दीजिए, साढ़े बारह लाख को इन तीनों में बांट दीजिए। तो साढ़े बारह लाख रुपए को जब आप इन तीनों की रेशियो में बांटोगे ना, तो वो कुछ ये ये अमाउंट आएगा जो मैं बोल रहा हूं आपके सामने। साढ़े बारह लाख रुपए को जब आप एनआरवी की रेशियो में बांटोगे एक्स वाई जेड के बीच में, तो शेयर इन जॉइंट कॉस्ट कुछ ये अमाउंट आएगा, four six six seven nine seven, five six one four nine six, two two one seven zero seven, ये आएगा टोटल कॉस्ट साढ़े बारह लाख। इसमें आप जोड़ दीजिए फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट, इसकी कोई कॉस्ट नहीं है, इसकी कॉस्ट है फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट छः लाख बीस हज़ार। ऐसा करने से क्या होगा, टोटल कॉस्ट आ जाएगी एक्स वाई जेड की। उस टोटल कॉस्ट को फिर आप टोटल नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर देना। Total number of unit X के हैं 366, वाई के हैं 587 और जेड के हैं 761। जब आप टोटल कॉस्ट को नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड करेंगे तो कॉस्ट पर टन आ जाएगा। तो याद रहे, टोटल कॉस्ट को जब आप नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड करेंगे, टोटल कॉस्ट को जब आप, दोबारा सुनिए, टोटल कॉस्ट को शेयर इन जॉइंट कॉस्ट में फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट जोड़ दीजिए, दो की तो फर्दर प्रोसेसिंग कॉस्ट है ही नहीं, एक की है, तो कॉस्ट पर टन आ जाएगा। कब? जब आप टोटल कॉस्ट को आउटपुट से डिवाइड करें। आ गया जी, बस अब क्या निकालना है वो देख लो। ठीक है, हमें कंप्यूट करना है कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री, यानी कि क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू निकालनी, और हमें क्या कंप्यूट करना है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये जो कॉस्ट पर टन है ना, इसको अगर आप इन वाले यूनिट से मल्टीप्लाई कर दें, इन वाले से, इनको आप मल्टीप्लाई कर दें कॉस्ट पर टन से, जो कि मैंने बताया कैसे निकले, तो आपकी क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू आ जाएगी। और इसी कॉस्ट पर टन को अगर आप इन वाले यूनिट से मल्टीप्लाई कर दें, तो वो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगी, क्योंकि सोल्ड यूनिट से कॉस्ट पर टन को मल्टीप्लाई करोगे तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आएगी। सर मतलब बेटा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, जो यूनिट बिक गए उनकी कॉस्ट, तो सोल्ड यूनिट वो क्वेश्चन में दिए एक्स वाई जेड के, और सबकी कॉस्ट पर टन निकाल लोगे आप, मल्टीप्लाई कर देना। और स्टॉक की वैल्यू कैसे निकालोगे? अनसोल्ड यूनिट, जो यूनिट नहीं बिके हैं वो मल्टीप्लाई कर देना कॉस्ट पर टन से। मैं उम्मीद कर लेता हूं आपको बात समझ में आ गई। हाँ सर आ गई। KV Limited manufactures luggage trolleys, luggage trolleys for airport. The factory in which the company undertake all of its production has two production department, fabrication और assembly, और two service department, store and maintenance. ये इन्होंने क्वेश्चन लिया है ओवरहेड अपॉर्शनमेंट शीट का। ये बेटा एलोकेटेड ओवरहेड कॉस्ट दी है, यानी कि इनको बांटने की जरूरत नहीं है, जिस जिस डिपार्टमेंट में कॉस्ट डालनी है डाल देना। और ये अदर ओवरहेड हैं जिनको आप डालेंगे, मतलब आप चार डिपार्टमेंट बनाएंगे, फैब्रिकेशन, असेंबली, स्टोर, मेंटेनेंस। ठीक है, दो डिपार्टमेंट आपके प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हैं और ये दो डिपार्टमेंट आपके सर्विस डिपार्टमेंट हैं। ये कॉस्ट यहाँ आ जाएगी, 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 और आप पर्टिकुलर में लिख देंगे एलोकेटेड ओवरहेड। फिर इस रेंट को आप एरिया की बेस में इन चारों में बांट देना। फैक्ट्री बिल्डिंग एंड इंश्योरेंस को बेटा एरिया की रेशो में बांट देना, जो भी बिल्डिंग से रिलेटेड होते हैं खर्चे उनको एरिया की रेशो में बांटते हैं। क्या सर एरिया दिया हुआ है? देखो दिया होगा आगे क्वेश्चन में एरिया की रेशो, देखना, हाँ दी है, ये रही फ्लोर एरिया, इसकी रेशो में चारों में बांट देना। किस किस को? इन दोनों को, इसको भी एरिया की रेशो में, इसको भी एरिया की रेशो। प्लांट एंड मशीनरी का इंश्योरेंस और प्लांट एंड मशीनरी का डेप्रिसिएशन वैल्यू ऑफ मशीन में बांट देना चारों में, देखना ये रहा value of plant and machine की रेशो। और सब्सिडी फॉर स्टाफ कैंटीन बेटा इसे नंबर ऑफ एम्प्लॉयज की रेशो में बांट देना। इसके अलावा आपको कुछ डायरेक्ट कॉस्ट दिए हैं, जो डायरेक्ट कॉस्ट दिए हैं मटेरियल और लेबर की दी है फैब्रिकेशन डिपार्टमेंट की, और आगे कुछ और भी दिए हैं, हाँ असेंबली डिपार्टमेंट की। बेटा ये डायरेक्ट कॉस्ट कभी भी ओवरहेड अपॉर्शनमेंट शीट का पार्ट नहीं बनेगी। ओवरहेड अपॉर्शनमेंट शीट का पार्ट कभी भी डायरेक्ट कॉस्ट नहीं बनती, हमेशा इनडायरेक्ट कॉस्ट बनती। तो सबसे पहले एलोकेटेड ओवरहेड लिख देना। उसके बाद आप जो, अच्छा इन्होंने क्या किया हुआ है, इन्होंने डायरेक्ट कॉस्ट को भी प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में लिख रखा है और वो गलत है। मैं फिर से बता रहा हूं, इन्होंने क्या किया है, ये वाली जो कॉस्ट आपको दिखाई दे रही है ये, इसको उन्होंने ओवरहेड अपॉर्शनमेंट शीट में लिया है, आंसर में, और वो गलत है, ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए, ये गलत। ओवरहेड मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, ये गलत है। ये कॉस्ट शीट का पार्ट है, ओवरहेड अपॉर्चनमेंट शीट का पार्ट नहीं है। जो आपके प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होते हैं ना, उनकी direct material, direct labour, direct expense कभी भी आप ओवरहेड अपॉर्चनमेंट शीट में शो नहीं करते हैं, उसको आप दिखाते हैं डायरेक्ट कॉस्ट शीट के अंदर, कॉस्ट शीट में दिखाते हैं। हाँ, अगर ये डायरेक्ट कॉस्ट सर्विस डिपार्टमेंट की होती तो मैं लेता ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन शीट में, तो हमारा इनसे थोड़ा सा आंसर अलग आएगा जो कि गलत दिया हुआ है। मैं दिखाना भी चाहूंगा ICAI के मॉड्यूल का आंसर यहाँ पे दिया हुआ है ये आंसर, आप देखिएगा इन्होंने यहाँ आंसर में अगर आपको विजिबल हो ये लिया हुआ है डायरेक्ट कॉस्ट, ये इनकरेक्ट सॉल्यूशन है, ये सब सही है, ये ठीक लिया है। देखिए आप रेंट को फ्लोर एरिया में, फ्लोर एरिया में value of plant and machinery में, कैंटीन को नंबर ऑफ एम्प्लॉइज में, बिल्कुल सही बांटा है, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद इन्होंने कहा है कि रीडिस्ट्रीब्यूशन करो। रीडिस्ट्रीब्यूशन का क्या मतलब है? रीडिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन होने के बाद सर्विस डिपार्टमेंट के खर्चों को दोबारा से प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में बांटना। और रीडिस्ट्रीब्यूशन के लिए इन्होंने क्या कहा है? Prepare a table showing distribution of overhead cost of of two service department to production using step method. Step method का मतलब होता है पहले एक को बांट दो खर्चों को, फिर दूसरे के खर्चों को बांट दो, और सिर्फ एक ही बार आप करिए इसको। देखो इन्होंने सॉल्यूशन दिखा देता हूं मैं, उसी से समझा देता हूं, कोई डिफिकल्ट चीज नहीं। ये देखिए यहाँ पे जब प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन पूरा हो जाएगा तो आपके इन तीनों चारों डिपार्टमेंट के खर्चे कुछ ही आएंगे, जो कि मेरा मानना है कि यहाँ पे आंसर में आपके जब आप हाथ से करेंगे तो एरर आएगी, मतलब इनका आंसर कुछ और आ रहा है, आपका कुछ और आएगा। जैसे मैंने आपसे मना करा है कि जो डायरेक्ट कॉस्ट दी है फैब्रिकेशन की और असेंबली की, वो नहीं लेनी, मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ नहीं लेनी है, ये मिस्टेक है यहाँ पे, ये नहीं लेनी है आपको, ठीक है। और ये सब सही आएगा। उसके बाद इन्होंने क्या किया, ये जो मेंटेनेंस वाली कॉस्ट है इसको मेंटेनेंस आवर्स में बांट दिया, और क्वेश्चन में दिया होगा स्टेप मेथड। स्टेप मेथड कहते हैं नॉन रेसिप्रोकल मेथड को। तो हम मान लेते हैं कि मेंटेनेंस ने इन सबको सर्विस दी है, इसको भी दी है, इसको भी दी है, इसको भी दी है, मगर स्टोर ने इसको सर्विस नहीं दी होगी। इसलिए देखिए मेंटेनेंस के खर्चे तो मेंटेनेंस आवर्स में बांट दिए, और स्टोर डिपार्टमेंट के खर्चे नंबर ऑफ स्टोर रिक्विजिशन में बांट दिए, और वो खर्चे सिर्फ दो ही डिपार्टमेंट में बांटे, मतलब इसके खर्चे तो तीन डिपार्टमेंट में बांटे तीनों में, और इसके खर्चे दो में। इसी को हम स्टेप मेथड या नॉन रेसिप्रोकल मेथड कहते हैं।
जब ये टोटल आ जाएगा, ये टोटल फिर से मैं बता रहा हूँ थोड़ा सा अलग आएगा, हमारा टोटल ये नहीं आएगा, थोड़ा डिफर, डिफर आएगा। फिर हमसे कहा है ओवरहेड रिकवरी रेट निकालो, फैब्रिकेशन का मशीन आवर के बेस पर और असेंबली का लेबर आवर के बेस पर। सर क्या ऐसा क्वेश्चन में कहा है? आइए देख लेते हैं क्वेश्चन में कहा है या नहीं कहा है, पता चल जाएगा। बस ये कहा है कि ओवरहेड रेट निकालो, most appropriate overhead recovery rate. तो हम मान लेते हैं कि फैब्रिकेशन एक मशीनिंग डिपार्टमेंट है, असेंबली में मैनुअल काम होता होगा, इसलिए इसमें मशीन आवर को लिया गया, इसमें लेबर आवर को लिया। इसको डि-, जो भी फैब्रिकेशन के टोटल खर्चे आए उसको नंबर ऑफ मशीन आवर से बांट देना, इसको लेबर आवर से बांट देना, आपका रिकवरी रेट आ जाएगा। अब आ गए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है, और ये क्वेश्चन है हमारा फोर्थ का बी पार्ट, ठीक है। Following are the standard cost of product X. ये स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का क्वेश्चन है, साफ साफ दिखाई हमको दे रहा है, ये स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का क्वेश्चन है दोस्तों। Following are the standard cost of a product X, ठीक है, ये स्टैंडर्ड कॉस्ट दी है और ये हमको बजटेड आउटपुट दिया है, ये एक्चुअल आउटपुट दिया है, डायरेक्ट मटेरियल की कॉस्ट दी है, डायरेक्ट लेबर की कॉस्ट दी है, ये सब एक्चुअल दिया है और हमको ये वेरिएंस निकालने हैं। बेटा मैं तो आपको जैसे मैंने एमटीपी वन में भी बताया था वैसे ही बता रहा हूँ। Data for material, data for cost variance, material नहीं है, बहुत सारे हैं। मैं इसमें टेबल में तीन चीज़ों को लूंगा, मटेरियल को, लेबर को और वेरिएबल ओवरहेड को। यहाँ पे मैं स्टैंडर्ड डाटा लूंगा जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, जिसको आप बजट डाटा भी कह सकते हैं, और इधर मैं एक्चुअल डाटा लूंगा। इनमें तीन कॉलम बनाऊंगा मैं, क्वांटिटी, रेट, अमाउंट। इधर भी मैं तीन कॉलम बनाऊंगा, क्वांटिटी, रेट, अमाउंट। सबसे पहले मैं मटेरियल लूंगा, मटेरियल दस किलो आठ घंटे आठ घंटे, दस किलो आठ घंटे आठ घंटे। इनका जो रेट है नाइन्टी हंड्रेड फिफ्टीन, नाइन्टी हंड्रेड फिफ्टीन, एक सौ बीस, ये आठ सौ और ये नौ सौ, ठीक है। ये डिटेल आपको एक यूनिट बनाने की दी है, फिक्स ओवरहेड को नहीं लिया मैंने, जानबूझ के नहीं लिया, ठीक है। अच्छा, वैसे हमसे बता रखा है कि बजटेड आउटपुट दो हज़ार यूनिट है, आप चाहें तो इसको दो हज़ार यूनिट से मल्टीप्लाई करके भी ले सकते हैं, मगर मैंने यहाँ पे ये डिटेल सिर्फ एक यूनिट की ली। जो एक्चुअल डिटेल दी है वो मुझको अट्ठारह सौ यूनिट की दी है, ये वाली डिटेल, ये वाली। और फिर मैं इसकी हेल्प से यहाँ पर रिवाइज स्टैंडर्ड निकाल दूं। कैसे? क्वांटिटी, रेट, अमाउंट। जैसे मटेरियल निकालना है, दस किलो लगता है एक यूनिट बनाने में, तो अट्ठारह सौ किलो बनाने में अट्ठारह हज़ार। लेबर के आठ घंटे लगते हैं अट्ठारह सौ बनाने में, और अट्ठारह सौ को अगर आठ से मल्टीप्लाई करें आप तो कोई बताएगा मुझे कितना आएगा? चौदह हज़ार चार सौ। वेरिएबल ओवरहेड भी चौदह हज़ार चार सौ।
और ये रेट ले लेना सेम, यहाँ पे अमाउंट आ जाएंगे। और जो एक्चुअल दिए हैं वो एक्चुअल वाले ले लेना। क्या क्या, सत्रह हज़ार आठ सौ, चौदह हज़ार, एक आसान सा क्वेश्चन दिया हुआ है। और वेरिएबल ओवरहेड के एक्चुअल आवर्स नहीं दिए तो वो भी चौदह हज़ार ही लेना। इसका रेट नाइन्टी टू, इसका रेट एक सौ चार, टोटल सोलह लाख सैंतीस हज़ार छः सौ, fourteen lakh fifty six thousand, और ये दो लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ, दो लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ से को चौदह हज़ार से डिवाइड कर देना, ये रेट आ जाएगा। फिर मटीरियल वेरियांस प्राइस कॉस्ट से निकाल लेना पहली रो से, लेबर के वेरियांस दूसरी रो से निकाल लेना, और वेरिएबल ओवरहेड के वेरियांस तीसरी रो से निकाल लेना। अब मैं आपको फिक्स ओवरहेड के लिए बना के दिखाता हूँ टेबल। फिक्स ओवरहेड के लिए टेबल मैं हमेशा अलग बनाता हूँ। हो सकता है आपके टीचर ने दूसरा तरीका सिखाया हो, मेरा तरीका दूसरा है। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग की पूरी क्लास हमारी यूट्यूब पे पड़ी हुई है, प्लेलिस्ट में जाना, वहाँ पर कॉस्टिंग का प्लेलिस्ट है। अ, कोई से भी ईयर की कॉस्टिंग हो, कॉस्टिंग सेव रहती है, अमेंडमेंट नहीं आती उसमें। उसमें मैराथन भी पड़े हुए हैं, बहुत पुराने, रिकॉर्डिंग थोड़ी पुराने कैमरे से है तो वो आपको ख़राब लग सकती है, बट मामला सही होगा, कंटेंट एकदम वैल्यूएबल होगा उसमें, और आप सब चीज़ें उसमें आराम से देख सकते हैं। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के सारे क्वेश्चन ICAI मॉड्यूल के मैंने डाल रखे हैं, आपको जो देखना वो देख सकते हैं। यहाँ पे हम निकालते हैं जी बजटेड आवर्स, वो कैसे निकालेंगे? दो हज़ार यूनिट है और एक यूनिट बनाने में आठ घंटे लगते हैं, दो हज़ार इंटू में आठ, सोलह हज़ार हो गया, ठीक है। और यहाँ पे आपको दिया है कि पर यूनिट का खर्चा चार सौ रुपये है, तो मैं अगर ओवरहेड निकालना चाहूँ तो दो हज़ार इंटू में चार सौ करके निकाल सकता हूँ और वो खर्चा आएगा आठ लाख रुपए। और यहाँ पे बीच में मैं रिकवरी रेट निकाल सकता हूँ, आठ लाख रुपए को जो मेरे ओवरहेड है उसे मैं सोलह हज़ार से डिवाइड कर सकता हूँ, पचास रुपये पर आवर मेरा रिकवरी रेट आएगा। फिर मैं यहाँ निकालूंगा standard hours for actual output, यहाँ निकालूंगा मैं रिकवर्ड ओवरहेड, ये पहली लाइन बजटेड ओवरहेड की थी, यहाँ लिखूंगा मैं एक्चुअल आवर्स और यहाँ लिखूंगा एक्चुअल ओवरहेड। एक्चुअल ओवरहेड का अमाउंट क्वेश्चन में यहाँ दिया हुआ है इस जगह seven lakh sixty eight thousand, और एक्चुअल आवर्स मैं आराम से निकाल सकता हूँ, ये रहे चौदह हज़ार घंटे, ठीक है। एक यूनिट बनाने के लिए हमें दिया हुआ है आठ घंटे, तो अट्ठारह सौ यूनिट बनाने में कितने घंटे लगने चाहिए? चौदह हज़ार चार सौ। और चौदह हज़ार चार सौ घंटे पर हमने कितनी रिकवरी की होगी पचास रुपए के हिसाब से, वो भी आप निकाल सकते हैं, सात लाख बीस हज़ार। तो बेटा ये आपके बजटेड ओवरहेड हैं, ये रिकवर्ड ओवरहेड हैं, ये एक्चुअल ओवरहेड हैं। इससे आप एक वर्ड याद रखिएगा, R B A, recovered overhead minus budgeted overhead, इससे आप निकाल सकते हैं फिक्स्ड ओवरहेड वॉल्यूम वेरिएंस। और budgeted overhead minus actual overhead, इससे निकाल सकते हैं आप फिक्स्ड ओवरहेड एक्सपेंडिचर वेरिएंस। मैंने एक वर्ड बोला है R B A, Recovered minus budget volume variance, budget minus actual expenditure variance. ये बजट ओवरहेड है, ये रिकवर्ड ओवरहेड है, ये एक्चुअल ओवरहेड है। एक याद रखिएगा वर्ड सब, ये स्टैंडर्ड आवर्स, ये एक्चुअल आवर्स, इन दोनों का difference actual working hours, capacity, इन दोनों का वेरिएंस एफिशिएंसी वेरिएंस, और इन दोनों का डिफरेंस कैपेसिटी वेरिएंस। तो जैसे आप स्टैंडर्ड आवर्स ये हैं 14,400, इसमें से एक्चुअल वर्किंग आवर्स माइनस करें और रिकवरी रेट से मल्टीप्लाई कर दें, आपका फिक्स ओवरहेड एफिशिएंसी वेरिएंस आ गया। एक्चुअल आवर्स में से बजटेड आवर्स माइनस करें और 50 से मल्टीप्लाई कर दें, ये कैपेसिटी वेरिएंस आ गया। अरे भाई जो वेरिएंस निकालना हो आराम से निकाल सकते हो अब आप। उम्मीद करता हूँ बात समझ में आ गई। सर जी आ गई। अब ये लास्ट क्वेश्चन है, ये लेबर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5, ठीक है। अच्छा, ICAI के मॉड्यूल में जो सॉल्यूशन दिए होते हैं या एमटी में जो मैं जो सॉल्यूशन दिया होगा वो मेरे से हटकर है। अगर आपको पूरी स्टैंडर्ड कॉस्टिंग देखनी है तो उसका एक एक क्वेश्चन मैंने यूट्यूब पे डाल दिया ICAI के मॉड्यूल से। आइए, ये एक मुझे लगता है ये मेन क्वेश्चन है इस बार एग्जाम के लिए, इसको ज़रूर ज़रूर हाथ से करके जाना आप एग्जाम पर्पस के। देखिए अभी मुझे पढ़ाते हुए 1 घंटा 12 मिनट हुए और पांचवें क्वेश्चन पे आ गया हूँ और मैं अच्छे से डिटेल में आप लोगों को समझा भी रहा हूँ। MT Limited pays the following to skilled worker engaged in production works. The following are the employee benefit paid to the employee. Basic salary इतना दे रहे हैं, डीए इतना दे रहे हैं, एचआरए इतना दे रहे हैं, ट्रांसपोर्ट अलावा। ऐसा लग रहा है जैसे income under the head salary का क्वेश्चन दिया हुआ है। ओवर टाइम कह रहे हैं ट्वाइस मिलेगा आवरली रेट का, जिसमें बेसिक और डीए दोनों लेना है, यानी कि ये दोनों। Only if more work more than 9 hours, और ओवर टाइम लिया जाएगा जितना भी ओवर टाइम इज कंसीडर्ड। कह रहे हैं if work more than 9 hours a day, otherwise no overtime allowance. Overtime allowance नहीं मिलेगा। If work for more than 9 hours a day, overtime is considered after 8 hours. अच्छा, कह रहे हैं दोबारा देखिएगा, if work more than 9 hour a day, अगर 9 घंटे से ज़्यादा काम करता है तभी ट्वाइस मिलेगा। No overtime allowance if work for more than 9 hours a day. If work for more than 9 hours a day then overtime is considered after 8 hours. इस लाइन का क्या मतलब है मैं अभी आपको डिटेल में समझाता हूँ। Work of holiday and Sunday double of per day basic rate provided work at least 4 hours. The holiday and Sunday basic is eligible for all allowance. ये दो पॉइंट जो है ना बेटा, ये आपका दिमाग खराब करेंगे, बाकी सब में कुछ ऐसा खास नहीं है। अर्न लीव एंड कैजुअल लीव दिया हुआ है, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है, ईएस पेंशन फंड के लिए कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है। अब आपको नीचे अर्निंग पर डे निकालना है, इफेक्टिव वेज रेट निकालना है per hour of mister Z. Effective wage rate निकालने का तरीका होता है टोटल वेजेस जितनी वर्कर ने कमाई है डिवाइड बाई टाइम टेकन, ठीक है, और वेजेस कितना आप चार्ज करेंगे जॉब नंबर एस टी दो सौ से। एक जॉब होगी कोई एस टी दो सौ, उससे हम कितना पैसा चार्ज करेंगे उसके बारे में हमको जानकारी यहाँ पे दी हुई है। एक during the month Z work 100 hours on job S T Z.
अच्छा, अब यहाँ देखिए क्या लिखा है, company normally work 8 hours a day, 26 days in a month. Company provide 30 minute lunch break in between. During the month August 2020 mister Z works for 24 days including 15 अगस्त और संडे को भी काम किया इसने, and applied for 3 days casual leave. On 15 August and Sunday he worked for 5 and 6 hour without lunch break, जबकि लंच ब्रेक मिलता है आधा घंटे का, मतलब उसने नहीं दिया। 5 तारीख और 13 तारीख को उसने 10 घंटे और 9 घंटे काम किया। एकदम बहुत डिटेलिंग वाला क्वेश्चन है बेटा, बहुत डिटेलिंग वाला क्वेश्चन है, मतलब बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला अगर एक स्टूडेंट इसको अटेम्प्ट करेगा और एग्जाम में आता है तो। मगर हम इसको सिंपल बनाएंगे, हमारा काम ही है इसको सिंपल बनाना। सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन नंबर 5 के ए पार्ट में कुछ बातें समझा रहा हूँ, वो सुनिएगा। हमें कंप्यूटेशन करनी है। अब अगर आप डायरेक्ट आंसर देखना शुरू कर देंगे तो आपको नहीं समझ में आएगा। इस आंसर को देखने से पहले एक बार क्वेश्चन को खुद भी पढ़ना है आपको, वीडियो पॉज करके, ठीक है। Computation of earning per day, इससे अच्छा है कि एग्जाम में जाकर ही पढ़ें बेटा, यहाँ पढ़ लें। अच्छा, हमें कंप्यूटेशन ऑफ अर्निंग करनी है। पहली रिक्वायरमेंट क्वेश्चन की ये थी। हम दो कॉलम बना लेते हैं, पर्टिकुलर और रुपीस। जो जो हम आराम से लिख सकते हैं वो तो लिखें। बेसिक सैलरी एक दिन का 1000 रुपये था, ठीक है। 26 दिन काम करेगा वो, 26,000 की पेमेंट हो जाएगी अगस्त में। डियरनेस अलाउंस इसने कहा था 20% मिलेगा बेसिक सैलरी का, 26,000 का 20% 5,200, ये दोनों अमाउंट मिला के 31,200। मैंने टोटल इसलिए कर लिया क्योंकि कई जगह कैलकुलेशन में बेसिक और डीए दोनों लेना है। हाउस रेंट अलाउंस उसने बोला है बेसिक सैलरी और डीए का 16% लेना है, नहीं 16% ऑन बेसिक सैलरी लेना है, वेरी सॉरी, यानी कि 26,000 का लेना है, 4,160। Employer contribution to provident fund, ये कहा है उसने बेसिक सैलरी और डीए दोनों का लेना है, 31,200 का 12%, 3,744, 3,744। एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टू पेंशन ये आठ सात परसेंट लेना है, 31,200 बेसिक सैलरी एंड डीए दोनों का 2184। यहाँ तक कोई लीव की कोई बात नहीं आई, ये हमने निकाल दी, बड़े आराम से निकल गया हमारा टोटल। इतना पेमेंट हम करेंगे वर्कर को। नंबर ऑफ डेज जो एक महीने में वो काम करेगा वो 26 दिन है। अगर हम रेट पर डे निकालना चाहें तो हम बड़े आराम से निकाल सकते हैं। 41288 को 26 से डिवाइड करिए, ये रेट पर डे आ गया, ठीक है। मगर इसमें हमने एक चीज़ नहीं ली, उसका नाम है ट्रांसपोर्ट अलाउंस, सब चीज़ ले ली और ना इसमें भी हमने ओवर टाइम को कंसीडर किया। ट्रांसपोर्ट अलाउंस 50 रुपये पर डे है ऑफ एक्चुअल वर्क, इसी में जोड़ देते हैं हम ट्रांसपोर्ट अलाउंस, इसमें इसमें 50 रुपये और जोड़ देते हैं ट्रांसपोर्ट अलाउंस के नाम से।
ऊपर ले लेते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं था, छब्बीस इंटू पचास करते बाद में भी उतना ही आता, तो ये वन सिक्स थ्री एट आता। ये तो बस लिखने का एक तरीका है। ये वर्कर की अर्निंग है एक दिन की। तो ये तो पहला पार्ट तो बड़ी आसानी से हो गया अगर ओवर टाइम को भी इग्नोर कर दें तो आप, ठीक है। यहाँ पे हमने अगर देखा जाए तो प्रॉपरली ओवर टाइम को इग्नोर कर दिया, calculation of earning per day अगर एक दिन में देखा जाए। दूसरा पूछा था हमसे इफेक्टिव रेट। इफेक्टिव रेट में हमें बहुत कुछ बताना होगा। इफेक्टिव रेट में हमें देखना पड़ेगा टोटल वेजेस कितनी निकालेगा। अर्निंग पर डे में ओवर टाइम इसलिए नहीं लिया क्योंकि ओवर टाइम रोज नहीं कमाएगा वो। अर्निंग पर डे वो होती है जो वो डेली बेसिस पे कमाता है, और इफेक्टिव रेट जब निकालते हैं तो टोटल वेजेस लेते हैं, चाहे वो डेली बेसिस पर उस पैसे को कमाए या ना कमाए, चाहे वो कैजुअल हो या कैजुअल ना हो, स्पेशल हो, कैसी भी हो, वो दोनों आएंगी। जैसे इसमें बेसिक सैलरी आ जाएगा छब्बीस हज़ार, अगर हम इसकी कैलकुलेशन करें तो बेसिक छब्बीस हज़ार, एक हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से। अच्छा, इसके अलावा एडिशनल बेसिक सैलरी भी मिलेगी, इन्होंने कहा था संडे और हॉलीडे की। दो बार आया था, एक दिन संडे को आया था वो और एक बार हॉलीडे को आया था पंद्रह अगस्त को, दो दिन की, दो दिन की दो हज़ार। देखो ये लिखा हुआ है यहाँ, मैं नहीं कह रहा हूँ, लिखा हुआ है यहाँ, ठीक है। ये देखिए, the holiday and Sunday basic is eligible for all allowance and statutory deduction, सभी चीजें मिलेंगी उसको। वर्क अगर वो करता है हॉलीडे और संडे को तो double of per day basic rate provided work at least four hours. अगर वो चार घंटे काम करता है तो पूरी पेमेंट उसको मिले। हमने यहाँ पे यही लिया है दो हजार रुपये। डियरनेस अलाउंस बेसिक सैलरी का और डीए का ये लेना है आपको ट्वेंटी परसेंट। अब यहाँ पे बेसिक सैलरी और डीए छब्बीस हजार प्लस दो हजार अट्ठाईस हजार हो गई है, और अट्ठाईस हजार का ट्वेंटी परसेंट अगर आप निकालें तो बेटा पाँच हजार छः सौ हो गया। टोटल कर दें, टोटल यहाँ पे हो गया तैंतीस हजार छः सौ। मैं फिर से बता रहा हूँ, ये अमाउंट ऊपर इसलिए नहीं लिया क्योंकि वो अर्निंग पर डे में नहीं आएगा, वो रूटीन बेसिस पर आप अर्निंग नहीं कमा रहे हैं। मगर यहाँ पे आएगा क्योंकि भले ही आप कैजुअली सही मगर कमा तो रहे हैं, फॉर्मली नहीं कमा रहे, कभी कभार कमा रहे हैं, मगर कमा रहे हैं ना ये पैसा, तो यहाँ आएगा, इफेक्टिव रेट में आएगा, बट रूटीन अर्निंग में आपकी नहीं आएगा। यहाँ पे फिर एच आर ए निकालेंगे जो कि सोलह परसेंट है बेसिक सैलरी का, यानी कि अट्ठाईस हज़ार का सोलह परसेंट, थोड़ा अलग हो जाएगा चार हज़ार चार सौ अस्सी। ट्रांसपोर्ट अलाउंस है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस छब्बीस दिन में से मात्र तेईस दिन का मिलेगा। सर क्यों? क्योंकि ट्रांसपोर्ट अलाउंस के बारे में साफ कहा गया था उसी दिन के लिए मिलेगा जिस दिन आप काम पर एक्चुअल वर्क करोगे। तो तीन दिन की तो इसने लीव ली है ना छब्बीस में से, तो सर ऊपर क्यों लिया था फिर 26 दिन की अर्निंग? बेटा वो मिलेगी उसको, मगर ट्रांसपोर्ट अलाउंस नहीं मिलेगा। ट्रांसपोर्ट अलाउंस सिर्फ 50 दिन का मिलेगा। सर मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं तो इसकी बात कर रहा हूं। यहाँ पे हमने लिया ही नहीं इसलिए 26 दिन का, एक ही दिन का जोड़ा हमने अर्निंग पर डे बताने के लिए। तेईस इंटू पचास कितना हो गया, 1150। सर ये एक बार फिर से बताओ, ट्रांसपोर्ट अलाउंस के लिए लिखा था कि जितने दिन काम पर आओगे उतने दिन का मिलेगा, पर डे 50 मिलेगा। तो फर्स्ट वाले पार्ट में मुझे अर्निंग पर डे बताना था, मैंने सारी अर्निंग पर डे निकाल दी थी, बाद में ट्रांसपोर्ट अलाउंस को 50 रुपए एक दिन का जोड़ दिया था, इसमें तो कोई गलत बात नहीं है। मगर जब मैं इफेक्टिव रेट निकाल रहा हूँ और मैं ट्रांसपोर्ट अलाउंस लिख रहा हूँ यहाँ, तो मैं 26 दिन का नहीं लिखूंगा, क्योंकि 26 में से 3 दिन उसने छुट्टी की है, उस दिन, दिन तो वो काम पे आया ही नहीं, वो तो मात्र 23 दिन आया, तो 23 दिन का ही ट्रांसपोर्ट अलाउंस में लूंगा। उसके बाद आती है मेन बात जो आपको मुझे समझानी थी, ओवर टाइम वाली बात। ओवर टाइम वाले में देखो उसने कितने दिन काम किया है, कितने दिन वो आया है, उसका हमको देखना है कि ओवर टाइम कितना बनेगा, क्योंकि जब तक वो नहीं निकालेंगे हम कुछ कर नहीं पाएंगे। ठीक है, ओवर टाइम इसके लिए हम बात करते हैं अभी ओवर टाइम अलाउंस। इसके बाद आता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टू पीएफ, वो है 33,600 का 12%, 4,032, और टू पेंशन फंड 7%, सैंतीस हजार सात छह सौ का 7%, 2352। अगर मैं अदर अलाउंस बता दूं, ओवर टाइम अलाउंस बता दूं तो काम बन जाएगा। अब वो कैसे बताएंगे वो आप सुन लीजिए। ओवर टाइम अलाउंस कैसे बताएंगे उसको बहुत ध्यान से देखना है, ठीक है। ओवर टाइम के लिए लिखा हुआ है कि twice the hourly rate, hourly rate को डबल करना है और उसमें बेसिक सैलरी लेनी है और डीए लेना है। Only if work more than 9 hours a day, otherwise no overtime allowance. If work for more than 9 hours a day, then overtime is considered after 8 hours. मतलब 9 घंटे के, जिस, इस लाइन को समझना, 9 घंटे से ज्यादा अगर आप काम करते हो तो आपको ओवर टाइम अलाउंस मिलेगा। सपोज आपने किसी दिन 10 घंटे काम किया, ओवर टाइम अलाउंस मिलेगा, मगर 1 घंटे का नहीं मिलेगा, 2 घंटे का मिलेगा। 10 में से 8 माइनस करो, मगर मिलेगा तभी जब आप 9 घंटे से ज्यादा काम करो। सपोज करो आपने किसी दिन 9 घंटे काम करा, अब आपको ओवर टाइम अलाउंस नहीं मिलेगा क्योंकि आपने 9 घंटे से ज्यादा काम नहीं करा। सपोज किसी दिन आपने 11 घंटे काम करा, तो इसमें से आठ माइनस कर लो, आपको तीन घंटे का ओवर टाइम अलाउंस। ये लिखा है if work more than nine hours a day then overtime is considered after eight hours. मतलब इसका मतलब ये है कि ओवर टाइम के लिए आप एलिजिबल हैं अगर नौ घंटे से ज्यादा काम करें। फॉर एग्जाम्पल दस घंटे काम करें यू आर एलिजिबल, ग्यारह घंटे काम करें यू आर एलिजिबल। और ओवर टाइम इस केस में जब कंप्यूट करेंगे तो आठ घंटे के बाद ही कंप्यूट करेंगे। बट अगर एग्जैक्टली आपने नौ घंटे काम करा तो आठ घंटे से ज्यादा काम किया है, ओवर टाइम नहीं मिलेगा। ओवर टाइम तभी मिलेगा जब आप नौ घंटे से ज्यादा काम करें। जो मेरी क्लास सुन रहे हैं उनको ये बात समझ में आई क्या? ठीक है, ये बात समझ में आ गई ना। अब आइए जरा, क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि कुछ टाइम का उनको बीच में गैप मिलता था लंच वंच करने का, आठ घंटे एक दिन के थे, आधा घंटा उसका मिलता था लंच का। अगर मैं यहाँ रेट निकालना चाहूँ, ओवर टाइम का रेट निकालना चाहूँ, तो देखो मैं रेट निकाल सकता हूँ। कैसे? बेसिक वेजेस एक हज़ार और डियरनेस अलाउंस एक हज़ार का ट्वेंटी परसेंट, ये बेसिक और ये डीए, उन्होंने कहा था ओवर टाइम में दोनों चीज़ें लेंगे, और डिवाइड बाई कितने घंटे हैं, आठ घंटे, आठ आधा आ, आठ घंटे में से आधा घंटा लंच का है, नॉर्मल लॉस है, और नॉर्मल लॉस का बर्डन हम हमेशा कस्टमर पे डालते हैं, ये बात मालूम है ना, इसलिए इसको माइनस करेंगे क्योंकि लंच हमारे यहाँ नहीं होता होगा, इंडस्ट्री में सबके यहाँ होता होगा। ये रेट आ गया एक सौ साठ रुपये पर आवर, ये रेट आ गया। बस ओवर टाइम का ये अलाउंस आप ले लेंगे। ओवर टाइम है कितना वो देख लेते हैं हम, तो हमें पता चल गया ओवर टाइम अलाउंस जो मिलेगा एक सौ साठ रुपये पर आवर मिलेगा, मगर मिलेगा कितने घंटों का, ये तो क्वेश्चन अभी भी बकाया है, मिलेगा कितने घंटों का, तो वो आप देख लो। संडे एंड हॉलीडे, संडे और हॉलीडे, यहाँ पे लिखा है ना पंद्रह अगस्त और संडे को इसने पाँच घंटे और कितने घंटे काम करा है, छः घंटे काम करा है, पाँच घंटे और छः घंटे काम करा है। तो बेटा पाँच घंटे और छः घंटे काम करा है तो इसका कितना बन जाएगा, कोई बता सकता है मुझे? पाँच घंटे छः घंटे संडे को कह रहे हैं, यहाँ कहीं लिखा होगा बेटा, पाँच और छः कितना बनेगा, ग्यारह। बोलो बेटा, यहाँ लिखा है वर्क ऑफ हॉलीडे एंड ये double of per day basic rate provided work at least four hour, the holiday and Sunday is eligible for all allowance and statutory deduction. All allowance का मतलब है इस दिन आपको वो भी मिलेगा, क्या बोलते हैं, ओवर टाइम अलाउंस। तो आप बताइए यहाँ कितने घंटे फालतू उसने काम किया है यहाँ पर?
बताइए यहाँ कितने घंटे उसने फालतू काम किया? बेटा यहाँ पे कितने घंटे फालतू काम किया है? तो लिखा है ना वर्क एटलीस्ट कितने घंटे काम करे, चार घंटे। पंद्रह अगस्त को कितने घंटे काम करा उसने, पाँच घंटे। संडे को कितने घंटे काम करा, छह घंटे। बोलो पाँच घंटे। और उसने लंच ब्रेक भी नहीं लिया है इस दिन, विदाउट लंच ब्रेक, ये लिखा हुआ without lunch break. Lunch break भी अगर जोड़ लो तो आधा आधा घंटे का लंच ब्रेक बनेगा एक घंटा। उसने तो लंच भी नहीं लिया, यानी कि ग्यारह के ग्यारह घंटे उसने काम किया है। वैसे नॉर्मली कोई वर्कर कितनी देर काम करता है, आठ घंटे, उसमें से आधा घंटे का उसको लंच मिलता है। अगर कोई चार घंटे किसी दिन काम करे तो बताओ पंद्रह मिनट का लंच मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए उसको? संडे एंड हॉलीडे में चार घंटे की टाइम लिमिट है, अगर आठ घंटे में आधा घंटे का लंच है तो चार घंटे में बताइए पंद्रह मिनट का लंच होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? हॉलीडे के दिन चार घंटे का टाइम, संडे के दिन चार घंटे का टाइम, दोनों दिन अगर वो आ जाए तो टोटल घंटे बनते हैं आठ घंटे। दोनों दिन वो आया है और ग्यारह घंटे काम करा है उसने, जबकि इस आठ घंटे में आधा घंटे का लंच बनता है, तो क्या ग्यारह घंटे में लंच नहीं बनता क्या उसका? उसने तो कुछ करा ही नहीं। अच्छा, इसमें जो कैलकुलेशन दी है वो गलत दी है, उसको कैलकुलेशन को भी बताऊंगा मैं अभी। मेरे हिसाब से वो कैलकुलेशन ठीक नहीं है कैलकुलेशन, ठीक है, मेरे, मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, बाकी तो देख लेंगे, ठीक है, मेरे हिसाब से ठीक नहीं है ओवर टाइम की कैलकुलेशन। मैं ओवर टाइम की कैलकुलेशन आपको समझा रहा हूँ इधर, ओवर टाइम अलाउंस की कैलकुलेशन। ये ओवर टाइम का रेट आ गया तो ठीक है एक सौ साठ रुपये। ओवर टाइम का अलाउंस कितना आएगा? एक सौ साठ रुपये के हिसाब से रेट है, जो ICAI के मॉड्यूल में दिया वो मेरे हिसाब से गलत है। इसका ट्वाइस मिलेगा, ट्वाइस का मतलब है दो गुना, इंटो में आवर्स। बेटा ये आवर्स की कैलकुलेशन बताओ करनी पड़ेगी या नहीं? इसकी कैलकुलेशन मैं कर रहा हूं अलग से, वर्किंग नोट नंबर वन में। ओवर टाइम आवर्स संडे के दिन वो आया है, होली के डे, हॉलीडे के दिन वो आया है। उन्होंने कहा है कि ओवर टाइम तभी लगेगा जब वो नौ घंटे के ज़्यादा काम करे, नौ घंटे से ज़्यादा काम करे तभी ओवर टाइम लगेगा। आप बताइए इसने कब संडे को और हॉलीडे को क्या नौ घंटे से ज़्यादा काम करा है?
देखो सुनो बेटा, नहीं बताइए, यहाँ पे, यहाँ पे ये जो दी है लाइन, इसने 15 अगस्त को काम करा है 5 घंटे और संडे को काम करा है इसने 6 घंटे। इसने यहाँ पे काम किया है 5 घंटे आई थिंक, और यहाँ पे किया है 6 घंटे। क्वेश्चन के एक पॉइंट में दिया हुआ है जब तक 9 घंटे से ज़्यादा काम नहीं करोगे हम ओवर टाइम नहीं देंगे आपको, हम ओवर टाइम नहीं देंगे आपको। तो क्या संडे हॉलीडे को इसने किसी भी दिन 9 घंटे से ज़्यादा काम किया है क्या? नहीं किया, तो बेटा इसको ओवर टाइम नहीं मिलेगा। थोड़ी सी मेरे से पढ़ने में गलती हो रही थी, मैं अपनी मिस्टेक को मानता हूँ, ICAI के मॉड्यूल में बिल्कुल ठीक है, मेरे से पढ़ने में गलती हो रही थी। तो संडे और हॉलीडे को ओवर टाइम नहीं मिलेगा, मैं पढ़ने में मिस्टेक कर रहा था, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन में साफ एक बात लिखी है, देखो वो ये बात लिखी है साफ कि ओवर टाइम तभी मिलेगा if works for more than 9 hours a day. देखो लिखा if work more than 9 hours a day otherwise no overtime allowance. और संडे को हॉलीडे को इसने किसी भी दिन 9 घंटे से ज्यादा काम नहीं करा, बल्कि 9 घंटे भी नहीं करा, 8 घंटे भी नहीं करा, तो संडे हॉलीडे को ओवर टाइम नहीं मिलेगा। ओवर टाइम मिलेगा इन 2 दिनों पर। ये है ओवर टाइम के ओवर टाइम। इसमें से भी ये जो 13 अगस्त को इसने, इसमें 2 हैं, एक 5 अगस्त एक 13 अगस्त, मैं वर्किंग नोट में दिखाता हूं यहां पर जहां बना रहा था ये। तो संडे हॉलीडे तो बाहर गए, एक है 5 अगस्त को इसने काम किया है 10 आवर्स और 13 अगस्त को इसने काम किया है 9 आवर्स। तो बेटा ये इसके टोटल आवर्स हैं, टोटल इसमें से नॉर्मल आवर्स बनेंगे इसके 8 घंटे, एक्स्ट्रा आवर्स बनेंगे इसका 1 घंटा, मतलब वर्किंग आवर्स इसके नॉर्मल 8 हैं, 8 से जो 9 है वो एक्स्ट्रा है 1, और ओवर टाइम आवर्स है इसका 1 घंटा, इसका ओवर टाइम आवर्स कुछ नहीं। ऐसा एक क्वेश्चन ICAI के मॉड्यूल में भी दिया हुआ है। क्वेश्चन में साफ लिखा हुआ है कि ओवर टाइम हम तभी देंगे जब वो 9 घंटे से ज्यादा काम करे। आप बताइए क्या 13 अगस्त को उसने 9 घंटे से ज्यादा काम किया है? क्या नहीं किया, तो यहाँ पे ओवर टाइम नहीं मिलेगा, इस जगह पर ओवर टाइम नहीं मिलेगा, इस दिन सिर्फ ओवर टाइम मिलेगा इसमें। और इस दिन कितने घंटे काम किया उसने? 10 घंटे काम करा है। तो क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि अगर कोई 9 घंटे से ज्यादा काम करे तो ओवर टाइम मिलेगा और उतने घंटों का ओवर टाइम मिलेगा जो 8 घंटे से ऊपर होंगे। तो यहां जो इसके टोटल एलिजिबल आवर्स होंगे फोर ओवर टाइम, वो एक ये वाला घंटा होगा और एक ये वाला, इसके दो घंटे ओवर टाइम के। इसको ओवर टाइम इसमें यहाँ इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि टोटल मिला के इसने नौ घंटे से ज्यादा काम नहीं करा। मेरी बात समझ में आपको आई या नहीं आई? संडे हॉलीडे का ओवर टाइम नहीं मिलेगा क्योंकि नौ दिन घंटे से ज्यादा काम कहीं नहीं करा, मगर पांच अगस्त को इसने नौ घंटे से ज्यादा काम करा, दस घंटे, तो अब इसको ओवर टाइम मिलेगा दस में से आठ माइनस करके दो घंटे का। तेरह अगस्त को इसने मात्र नौ घंटे काम करा, इसको कोई ओवर टाइम नहीं मिलेगा। इसलिए कैलकुलेशन में यहाँ, यहाँ पर कैलकुलेशन में अगर ICAI के मॉड्यूल में देखेंगे तो टू इंटू टू किया हुआ है। मैं ICAI के मॉड्यूल से दिखाता हूँ अब आपको कैलकुलेशन, अगर आपको समझ में आ जाए मेरी बात। तो। देखिएगा कैलकुलेशन में, देखिएगा ICAI के, ये एक सौ साठ रुपये पर आवर वाली तो कैलकुलेशन आपको बिल्कुल समझ में आ रही होगी। ये देखिए, ये जो लिया है इन्होंने, ये जो टू आवर्स है ना, ये पांच अगस्त के आवर्स है, दस माइनस आठ, और ये दो किया है इन्होंने ट्वाइस, इसलिए इनका ओवर टाइम का जो अमाउंट आ रहा है वो छह सौ चालीस आ रहा है। टोटल पेमेंट इतनी आ रही है। अगर बात समझ में आ गई तो बताओ। अब टोटल वेजेस को हमें डिवाइड करना है नंबर ऑफ आवर्स से, नंबर ऑफ आवर्स से टोटल वेजेस को डिवाइड करना है, और नंबर ऑफ आवर्स हमें निकालने पड़ेंगे इफेक्टिव आवर्स, इसे डिवाइड करना पड़ेगा हमको इफेक्टिव आवर्स से। आइए मैं इफेक्टिव आवर्स समझा देता हूँ कैसे निकालें, यहीं पे समझा देता हूँ। इफेक्टिव आवर निकालने के लिए आप बताइए एक दिन में कितने घंटे काम? आठ घंटे, आधा घंटे का लंच ब्रेक, साढ़े सात घंटे इंटू में छब्बीस दिन, यानी कि नॉर्मली एक सौ पचानवे घंटे काम होना चाहिए। मगर हो क्या रहा है, ये नॉर्मल आवर्स हैं आपके, कितने घंटे काम होना चाहिए, मगर एक्चुअल में कितने घंटे काम हो रहा है, इक्कीस दिन काम हो रहा है, क्योंकि अ, अगर देखा जाए तो छब्बीस में से इक्कीस दिन काम हो रहा है। सर कैसे, मैं बताता हूँ। टोटल दिन हुए हैं छब्बीस दिन, छब्बीस में तीन दिन की तो छुट्टी हटा दो, बचे तेईस दिन। इसमें से फिर पाँच अगस्त हटा दो क्योंकि उस दिन ज़्यादा काम हुआ है, एक तेरह अगस्त हटा दो, उस दिन ज़्यादा काम हुआ है। टोटल आप देख सकते हो कितने दिन हटा दो, पाँच, तीन, एक चार और एक पाँच, इक्कीस दिन तो काम हुआ है आपका साढ़े सात घंटे पर डे, ठीक है। उसके अलावा जो ओवर टाइम वाले घंटे हैं जो हुआ है पाँच अगस्त को और तेरह अगस्त को, पाँच अगस्त को काम हुआ है दस घंटे, आधा घंटे का लंच।
इसे भी साढ़े सात रुपये पर आर से मल्टीप्लाई करो, नहीं इसे साढ़े सात से मल्टीप्लाई करना। दस घंटे, ये पाँच अगस्त के घंटे लगे मैंने, दस अगस्त दस घंटे, आधा घंटे का लंच ब्रेक। फिर तेरह अगस्त को काम हुआ है नौ घंटे, उसमें से भी आधा घंटे का लंच ब्रेक। ये हो गए आपके नॉर्मल आवर्स। छब्बीस दिन में तीन दिन की छुट्टी, पाँच अगस्त को हटा दिया, तेरह अगस्त को हटा दिया, बाकी दिनों में साढ़े सात घंटे, आठ माइनस आधा घंटा। पाँच अगस्त के ये हो गए घंटे, तेरह अगस्त के ये हो गए, अलग से जोड़ दिए। अब एक दिन संडे को इसने काम किया पाँच घंटे, ये है संडे को आई थिंक, और पंद्रह अगस्त को इसने काम किया छः घंटे। इसमें मैं आधा घंटा नहीं माइनस कर रहा क्योंकि इसने कहा है कि इसने लंच ब्रेक नहीं लिया। ये है इसके एक्चुअल वर्किंग आवर्स जो आपको सामने दिखाई देने चाहिए। क्या समझ में आई बात या नहीं है? बस इस 186.5 से इसको डिवाइड कर देना, इफेक्टिव रेट आ जाएगा अर्निंग, इफेक्टिव रेट आ जाएगा बेटा अर्निंग का, आप देख सकते हो आंसर 186.5 से डिवाइड करा 258 आ गया। और एक लास्ट बताना था कि job Z job number S T दो सौ से कितना चार्ज करें, सौ घंटे उसके लिए काम करा और एक घंटे का रेट आया टू दो सौ अड़तालीस रुपये पर आवर इफेक्टिव, कितना पैसा चार्ज करें। उम्मीद करता हूँ बात समझ में आ गई है आप लोगों को। अब एक लास्ट क्वेश्चन है ICAI मॉड्यूल MTP का। अगर बेटा किसी को फिर भी क्वेरी हो, एक बात मेरी जबान से गलत निकल गई लास्ट क्वेश्चन में कि मैंने कहा ओवर टाइम अलाउंस गलत दिया हुआ है, वो गलत नहीं, मेरे पढ़ने में मिस्टेक। वो दो दिन कैसे आए थे, मैं पंद्रह अगस्त और संडे वाला दिन ले रहा था और भूल गया कि क्या करना है, ठीक है, जबकि क्वेश्चन में साफ लिखा हुआ था कि हम ओवर टाइम उसी दिन का देंगे या कुछ भी हो जाए जिस दिन नौ घंटे से ज़्यादा काम करें, और संडे को और पंद्रह अगस्त को उन्होंने नौ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करा था, तो उस दिन के तो ओवर टाइम की बात ही नहीं थी। वो जो अलग से दिया था पाँच अगस्त और तेरह अगस्त, उसमें ही ओवर टाइम था, और उसमें भी तेरह अगस्त को ओवर टाइम नहीं था, पाँच अगस्त को ओवर टाइम था। और ओवर टाइम तभी मिलेगा जब नौ घंटे से ज़्यादा काम करेंगे, मगर मिलेगा उन सब घंटों का जितने घंटे आठ घंटे से ऊपर होंगे। तो पाँच अगस्त को आपने दस घंटे काम करा तो दस में से आठ माइनस करेंगे, इसलिए दो घंटे आया वहां, ठीक है। और इसमें एक 186.5 वाली जो कैलकुलेशन थी उसको ध्यान से देखना था, एक ट्रांसपोर्ट अलाउंस वाला जो पॉइंट था उसको ध्यान से देखना। बाकी सब मैंने एकदम ओके आपको बात बताई है। ये एक बेटा सर्विस कॉस्टिंग का क्वेश्चन है, इसको देखिएगा, जहां तक अगर मैं गलत नहीं हूं तो सर्विस कॉस्टिंग का क्वेश्चन होना चाहिए।
हाँ जी, सर्विस कॉस्टिंग का question. Arnav LMV operate cab or car rental service in Delhi NCR. It provide its service to the office of Noida, Gurugram and Faridabad. At present it operates CNG fuel car, but it is also offering to upgrade these into electric vehicle. The following details related with the owning of CNG and electric vehicle propelled car, propelled मतलब चलने वाली उससे, are as tabulated below. Car की वैल्यू दी है दोनों की, गवर्नमेंट की subsidy electronic vehicle electric vehicle पर मिलती है, इलेक्ट्रॉनिक बोल रहा हूँ गलती। लाइफ ऑफ द कार है, रेसिडुअल वैल्यू है, माइलेज दिया हुआ है दोनों का। उसके बाद आप देख सकते हैं उसके बाद क्या दिया हुआ है। उसके बाद हमको और भी चीज़ों की डिटेल दी है, electric consumption, CNG, power cost, annual maintenance, annual insurance, tyre replacement, battery. उसके बाद इनके अलावा एडिशन फॉर्मेशन है, डिस्टेंस कितना कार ट्रेवल करती है, ड्राइवर की सैलरी, गैराज रेंट। हमें operating cost of vehicle per month per car बतानी है दोनों के लिए, सीएनजी के लिए भी और उसके लिए भी। तो हमें ऑपरेटिंग कॉस्ट बनानी है। आइए हम ऑपरेटिंग कॉस्ट बनाते हैं, यानी कि ऑपरेटिंग कॉस्ट शीट यहीं पे करते हैं इस क्वेश्चन को। ये हमसे पूछा है ऑपरेटिंग कॉस्ट और मंथली बताना है, पर मंथ दोनों कार के लिए बताना है, ठीक है बताएंगे। सीएनजी के लिए भी बताना है और इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए बताना है। सबसे पहले इसमें हम रनिंग कॉस्ट, कहीं ऐसे तो नहीं दिया है कि रनिंग कॉस्ट में बांटना है फिक्स में, आप जैसे भी आपको टीचर ने आपके बताया वैसे ले लो। जैसे हम बताते हैं स्टैंडिंग चार्जेस और रनिंग चार्जेस ले लो, ऐसे ले लो। और ICAI के जो एमटीपी के आंसर में दिया है उन्होंने लिया है रनिंग कॉस्ट, दूसरा लिया है मेंटेनेंस कॉस्ट और तीसरा लिया है उन्होंने फिक्स कॉस्ट। आप चाहे ऐसे कर लो, इससे कोई दिक्कत नहीं है। आप फिक्स कॉस्ट को सर्विस कह सकते हैं, सॉरी स्टैंडर्ड चार्जेस बोल सकते हैं, और रनिंग और मेंटेनेंस को बेटा अलग से रनिंग चार्जेस में ले सकते हैं। आप ऐसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। मेंटेनेंस में सबसे पहले हम, हम देखिए, हम सबसे पहले हमारे पास कॉस्ट कौन सी, हमको तो बहुत कुछ दिया हुआ है। जैसे यहाँ मेंटेनेंस में हमको दिया हुआ है आठ हज़ार और पाँच हज़ार दो सौ, इंश्योरेंस में अलग से दिया हुआ है। आइए पहले तो हम लिख लेते हैं कौन सी कॉस्ट कहाँ पे आएगी। मेंटेनेंस की कॉस्ट मेंटेनेंस में आएगी, इंश्योरेंस हर साल देना पड़ेगा ये भी यहाँ पर आएगा, टायर रिप्लेसमेंट कॉस्ट यहाँ पे आएगा, बैटरी आएगा। ये जो चारों कॉस्ट आपको दिखाई दे रही है ना, ये चारों मेंटेनेंस में आएंगे, बी पार्ट। और इसके अलावा फ्यूल यानी कि ये जो ये है, ये सब ए पार्ट में आएगा। तो पहले हम रनिंग कॉस्ट निकाल लेते हैं, रनिंग कॉस्ट में क्या क्या आएगा। तो पहले हम ए पार्ट की कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो मैं आंसर से आपको दिखाना चाहूँगा कि ए पार्ट की कैलकुलेशन इन्होंने कैसे की। एक बार आ जाइए इनके सॉल्यूशन।
सबसे पहले इन्होंने वर्किंग नोट नंबर टू देख लीजिए, वन देख लीजिए, कैलकुलेशन की है डेप्रिसिएशन की पर मंथ। कार का परचेज प्राइस बताया जो कि क्वेश्चन में नौ लाख बीस हजार और पंद्रह लाख बीस हजार दिया। गवर्नमेंट की सब्सिडी, अगर गवर्नमेंट ने सब्सिडी दी है तो उसे माइनस करते हैं, उसका डेप्रिसिएशन हमको नहीं मिलता। ये हम इनकम टैक्स के सेक्शन 32 सबसेक्शन 1 क्लॉज, जो अलग अलग क्लॉज हैं, आई क्लॉज आई आई, कुल मिला के 32 सबसेक्शन 1 के एक एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है कि अगर आपको सब्सिडी मिलती है गवर्नमेंट की तरफ से तो सब्सिडी को माइनस कर देंगे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते समय, इसलिए हमने सब्सिडी यहाँ माइनस कर। और यही प्रिंसिपल आपकी कॉस्ट अकाउंटिंग में लगता है। रेसिडुअल वैल्यू माइनस कर दी, जिसको आप साल्वेज वैल्यू कहते हैं। ये वो अमाउंट है जिस पर आपको पंद्रह साल में और इस एसेट पर दस साल में डेप्रिसिएशन मिलेगा। ये आपकी एनुअल डेप्रिसिएशन आ गई, क्योंकि कॉस्ट शीट मंथली बना ली है इसलिए बारह से फर्दर डिवाइड कर। पहला वर्किंग नोट समझ में आ गया। ये अमाउंट उठकर, ये दोनों अमाउंट आपके चले जाएंगे कॉस्ट शीट जो आप बना रहे हैं उसके फिक्स कॉस्ट में। फिक्स में लिया है, आप चाहें तो रनिंग में ले सकते हैं। इन्होंने जो लिया है फिक्स में लिया है, मगर मेरा मानना ये है कि डेप्रिसिएशन हमेशा रनिंग में जाना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा व्हीकल चलेगा व्हीकल उतना ही ज़्यादा डेप्रिशिएट होगा। मगर ICAI क्या करता है कि जब स्ट्रेट लाइन मेथड से डेप्रिसिएशन लगाता है तो डेप्रिसिएशन को फिक्स में ले लेता है, यानी कि स्टैंडिंग चार्जेस, तो इसलिए इन्होंने फिक्स में लिया है। बट पर्सनली मेरा ओपिनियन ऐसा है कि आप इसको रनिंग में लें, मगर ICAI अपने पूरे मॉड्यूल में जहां जहां स्ट्रेट लाइन मेथड लगाता है वहां डेप्रिसिएशन को वो स्टैंडिंग चार्जेस यानी कि फिक्स चार्जेस में लेता है। सर हम क्या करें, क्योंकि सभी बच्चे जो क्लास देख रहे हैं वो मुझसे तो पढ़े नहीं है कि मैं उनको अभी यहाँ पर यकीन दिला सकूं, विश्वास दिला सकूं। तो जैसा ICAI ने किया बेटा वैसे ही करिए आप, ठीक है। उसके बाद दूसरा है फ्यूल और इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रिसिटी लगेगा, इसमें फ्यूल लगेगा। ये माइलेज है इनका बीस किलोमीटर और दो सौ चालीस किलोमीटर। एवरेज डिस्टेंस दिया हुआ है एक मंथ में पंद्रह सौ किलोमीटर। क्वांटिटी हम कैसे निकालेंगे, पंद्रह सौ किलोमीटर और ये ट्वेंटी, यानी कि पंद्रह सौ किलोमीटर और बीस किलो लगती है सीएनजी, बीस किलो मतलब एक किलो सीएनजी बीस किलोमीटर चलती है, इसका मतलब है पिचहत्तर किलो सीएनजी लगेगी। हमने पंद्रह सौ को डिवाइड कर दिया बीस से और इधर पंद्रह सौ को डिवाइड कर दिया दो सौ चालीस से। सर मतलब, मतलब कुछ नहीं है, मतलब सिंपल सा ये है कि सीएनजी की कार एक किलोमीटर में एक किलो सीएनजी में बीस किलो चल, बीस किलोमीटर चलती है एक किलो सीएनजी, तो पंद्रह सौ किलोमीटर चलाने के लिए इतनी सीएनजी लगेगी। सीएनजी की कॉस्ट ये है और इलेक्ट्रिक कंजम्पशन की कॉस्ट इतनी है। सर ये कैसे आया इलेक्ट्रिक कंजम्पशन की कॉस्ट? बेटा क्वेश्चन में दिया हुआ है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा क्वेश्चन में इसके बारे में क्या दिया हुआ है, आप देखिएगा तो खुद समझ जाएंगे।
ये दिया हुआ है सात रुपये साठ पैसे पर किलोवाट आवर और इलेक्ट्रिक कंजम्पशन है पर फुल चार्ज तीस रुपये पर किलोवाट आवर, मतलब तीस किलोवाट आवर का कंजम्पशन होता है और एक किलोवाट आवर का खर्चा सात रुपये साठ पैसे। तो इन दोनों को इन्होंने मल्टीप्लाई कर दिया, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया इन्होंने आंसर निकालने के। आप देख सकते हैं तीस रुपये को और सात रुपये साठ पैसे को मल्टीप्लाई कर दिया, ये आ गया one eighty seven point five. यानी कि इलेक्ट्रिक कंजम्पशन हमारी कितनी है, इलेक्ट्रिक कंजम्पशन है जी हमारी, मैं फिर से बताना चाहूँगा, फिर से दिखाना चाहूँगा क्वेश्चन को एक बार, ठीक है, वरना आप कंफ्यूज होंगे। मैं फिर से दिखा रहा हूँ बेटा, देखिएगा, तीस किलोवाट है आर, और ज़रा मुझे कोई बच्चा बताएगा वन एटी सेवन पॉइंट फाइव को थर्टी से डिवाइड करने पर कितना आ रहा है? One eighty seven point five को थर्टी से डिवाइड करने पर point two five, six point two five. तो बेटा आप क्वेश्चन में देखिएगा, आंसर में देखिए, अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आ रहा है, देखिए ये था ना सिक्स पॉइंट टू फाइव, ये इस ये कैसे आया है, थर्टी किलोवाट आवर दिया हुआ है और सिक्स पॉइंट टू फाइव खर्चा है, ये हो गया आपका एक सौ सतासी पॉइंट। तो पावर कॉस्ट कैसे आ गई, ये नाइन्टी आई है cost of CNG per kilogram, तो पिचहत्तर किलो को नब्बे से मल्टीप्लाई किया होगा जहाँ तक है, तो ये आया होगा। और वन एटी सेवन पॉइंट फाइव को सात रुपये साठ पैसे से मल्टीप्लाई करा होगा तो ये आया होगा। ये फ्यूल की कॉस्ट आ गई। इसको कॉस्ट शीट में सबसे पहले लिख देना इस वाले अमाउंट को। फिर देखो ये amortise cost of vehicle, question में दिया हुआ था लाइफ ऑफ व्हीकल पंद्रह साल, रिप्लेसमेंट इंटरवल पाँच साल, मतलब इतने साल चलेगा, क्या बोलते हैं उसको, रिप्लेसमेंट। देखो सीएनजी की कार पंद्रह साल चलेगी और जो उसके टायर है ना वो पाँच साल बाद बदलवाने हैं। तो जब कार आएगी नई नई तो बेटा उसमें भी तो टायर लगे होंगे ना, तो ये आपके चल जाएंगे जीरो से पाँच साल। तो फर्स्ट फाइव ईयर वही टायर चल जाएंगे जो कार में लगे हुए हैं। आपको टायर बदलवाने पड़ेंगे अब पाँच साल के बाद, ठीक है। तो पाँच साल के बाद टायर चल बदलवाएंगे तो वो दसवें साल तक चल जाएंगे, फिर जो दसवें साल पे टायर बदलवाएंगे वो पंद्रह साल तक चल जाएंगे। इसलिए टायर दो बार बदले जाएंगे।
बच्चे सोचते हैं पंद्रह से डिवाइड करा पांच को तीन क्यों नहीं आ रहा? बेटा कार भी बिना टायर की थोड़ी आएगी, कार कार में टायर लगे हुए भी तो होंगे ना, वो पहले पांच साल चल जाएंगे, तो पहले पांच साल में तो वही टायर चले जो कार में लगे हुए थे, तो पंद्रह साल कार चलाने के लिए टायर दो बार बदले जाएंगे और दस साल टायर कार चलाने के लिए टायर एक ही बार बदले जाएंगे। एक बार टायर बदलवाने की कॉस्ट इतनी है तो दो बार टायर बदलवाने की कॉस्ट इतनी, ठीक है। अगर हम बत्तीस हजार को पंद्रह से डिवाइड कर दें तो ये पर एनम की कॉस्ट आ जाएगी, और सोलह हजार को दस से डिवाइड कर दें तो ये पर एनम की कॉस्ट आ जाएगी। फिर ये पर एनम की कॉस्ट को बारह से डिवाइड कर दें तो ये पर मंथ की कॉस्ट आ जाएगी। उम्मीद कर लूँ बेटा ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। इसके बाद बैटरी रिप्लेसमेंट, बैटरी रिप्लेसमेंट पंद्रह साल दस साल ये लाइफ है व्हीकल की। रिप्लेसमेंट कह रहा है आठ साल आठ साल, तो पहले वो बैटरी चलेगी जो कार में ऑलरेडी लगी हुई होगी, आठ साल तक तो वही बैटरी चल जाएगी। नाइन्थ ईयर पे नई बैटरी डलवा देना वो आखिर तक चल जाएगी। ऐसी इसमें भी नाइन्थ ईयर तक बैटरी डलवा देना वो आखिर तक चलेगी। एक साथ एक ही बार बैटरी बदलवानी पड़ेगी। एक बार बैटरी बदलवाने की कॉस्ट इसकी बारह हजार है और इसकी पांच लाख चालीस हजार है। महंगी आती है इलेक्ट्रिक व्हीकल की बैटरी। इसको बारह हजार को बेटा आप डिवाइड कर देना पंद्रह सौ से, पंद्रह से, और पांच लाख चालीस हजार को डिवाइड कर देना दस से, फिर इसको फर्दर बारह बारह से डिवाइड कर देना, बस। ये सेकंड वर्किंग नोट में आया था अमाउंट, ये अमाउंट आपको दिए हुए थे क्वेश्चन में, सिर्फ हमने इनको बारह से डिवाइड करा है, ये वर्किंग नोट से आए हैं, ये क्वेश्चन में दिए हुए थे, ये भी क्वेश्चन में दिए हुए थे। तो चार चीजें आपने निकाली हैं, ये एक समझना, दो, तीन और चार, एक दो तीन चार पांच, ये गिवन थी, आपकी कॉस्ट आ गई, खत्म हो गया। उम्मीद करता हूं बात समझ में आ गई आप लोगों को। अब लास्ट क्वेश्चन है, थ्योरी का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन पूछा है कंट्रोलेबल और अनकंट्रोलेबल कॉस्ट का डिफरेंस बताओ। आइए मैं दिखाता हूं कंट्रोलेबल अनकंट्रोलेबल का कॉस्ट का डिफरेंस, मैं वहीं से आपको समझा देता हूं। देखिए लिखा है, अगर मैं सिंपल सी बात कहूं कि जो कॉस्ट आप कंट्रोल कर सकते हैं उसको हम कंट्रोलेबल कॉस्ट कहते हैं, और जो कॉस्ट कंट्रोल ना की जा सके वो अनकंट्रोलेबल कॉस्ट होती है। मगर टेक्निकली हम इसको ऐसे नहीं लिखेंगे। देखो लिखा हुआ है cost that can be controlled, मैं वैसे ही नहीं कह रहा हूं, और जो कॉस्ट कंट्रोल नहीं हो सकती उसको अनकंट्रोलेबल कॉस्ट कहते हैं। Cost that can be control, typically कौन कंट्रोल करेगा? बाय अ कॉस्ट, प्रॉफिट और इन्वेस्टमेंट सेंटर मैनेजर। अगर आपके ये वर्ड भी याद नहीं है तो आप ये कहें टिपिकली बाय अ मैनेजर। देखिए मैं इंटर पढ़ाता हूं, मैं कॉस्टिंग का बैच लेता हूं, तो मैं अपने बैच की कॉस्ट को कंट्रोल कर सकता हूं। मैं आपको जो बुक्स देता हूं, नोट्स देता हूं, मैं उस कंट्रोल को, उस कॉस्ट को तो कंट्रोल कर सकता हूं। क्या जो हमारे यहाँ अकाउंट्स पढ़ाते हैं, लॉ पढ़ाते हैं, क्या मैं उनकी कॉस्ट को कंट्रोल कर सकता हूं? क्या बताइए?
तो जो मेरे लिए कॉस्ट वो कंट्रोलेबल है जिसका मैं मैनेजर हूं, by a cost manager is called controllable cost. तो मेरे लिए वो कॉस्ट कंट्रोलेबल है जो मेरे हाथ में है, मगर दूसरे डिपार्टमेंट की कॉस्ट मेरे हाथ में नहीं है तो वो मेरे लिए कंट्रोलेबल नहीं है। इसलिए लिखा है by a profit manager, by a investment manager, by a cost manager. Controllable cost incurred in a particular responsibility centre, centre कहते हैं डिपार्टमेंट को, कैन बी इन्फ्लुएंस, उसको इन्फ्लुएंस किया जा सकता है by the action of executive heading that responsibility centre. जैसे मैंने बताया कि मैं पाठशाला क्लासेस में कॉस्टिंग और टैक्स को डील करता हूं, तो मेरा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर है वो CA inter tax, CA inter cost and management accounting है। उससे रिलेटेड कॉस्ट को मैं अपने एक्शन से इन्फ्लुएंस करके कंट्रोल कर सकता हूं, मेरे लिए वो कॉस्ट कंट्रोलेबल है। But accountancy, law, audit, EISSM, उनका मैं accounting हेड नहीं हूं, उनका मैं एक्शन नहीं ले सकता, उनका एग्जीक्यूटिव हेड नहीं हूं, तो वो कॉस्ट मेरे लिए अनकंट्रोलेबल है। क्या बात समझ में आई या नहीं आई? उसके बाद है कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट। ये कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? जहां पर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस को एसर्टेन किया जाए, एसर्टेन कहते हैं कंप्यूट करके। कैसे? जो हमारी टोटल कॉस्ट ऑफ वर्क है, टोटल कॉस्ट में जब आप प्रॉफिट ऐड करके अपना मार्जिन ऐड करके कॉन्ट्रैक्ट प्राइस बताते हैं तो उसे कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट। देखो लिखा है contract price is ascertain. Ascertain का मतलब है कंप्यूट करना, कॉस्ट ऑफ वर्क में क्या ऐड करके, प्रॉफिट ऐड करके। Such type of contract are entered into when it is not possible to estimate the contract cost with reasonable accuracy due to unstable condition of material, labor and service. कह रहे जब ये ना पता चल पाए, हमने एक चार माले की बिल्डिंग बनाने का कॉन्ट्रैक्ट ले लिया जिसमें तीन साल लगेंगे। अब इतने बड़े काम को जिसमें तीन साल लगेंगे, during these three years material की कॉस्ट चेंज हो सकती है, लेबर की कॉस्ट चेंज हो सकती है, ओवरहेड चेंज हो सकते हैं। मुझे एक टेंटेटिव आइडिया है कि एक करोड़ रुपए खर्च हो जाएगा। मैं कभी भी अपनी कॉस्ट नहीं बताऊंगा अब एक करोड़ खर्च हो जाएगा। मेरे दिमाग में समझ में नहीं आ रहा यार ज्यादा भी हो सकती है कॉस्ट, तो मैंने सारे अनसर्टेनिटी को कवर करने के लिए चालीस लाख रुपए और अपना ऐड कर दिया प्रॉफिट मार्जिन। इसे कहते हैं कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट। इसके क्या एडवांटेज हैं? कॉन्ट्रैक्टर एश्योर हो जाता है कि उसको फिक्स परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट मिलेगा और कोई रिस्क नहीं है उसको लॉस इनकर करने का। ये यूजफुल है जब डेफिनेटली फिक्स ना हो at the time of making estimate कि हमारी कॉस्ट क्या आने वाली है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को बात समझ में आ रही है।
और contractee can ensure himself about the cost of contract as he is empowered to examine the books and document of the contractor to ascertain the veracity of the cost of contract. हाँ, अगर कॉन्ट्रैक्ट ही निकालना चाहता है, हमने बुक रख दी है उसके सामने, वो कॉन्ट्रैक्ट की कॉस्ट निकाल ले। हमने तो उससे कह दिया है कि जो भी कॉस्ट आएगी उसका 20% हम और ऐड करके तब पैसा लेंगे। उसे कहते हैं कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट। अभी हमें नहीं पता कॉस्ट कितनी आएगी, जितनी भी कॉस्ट आएगी हम आपके सामने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट रख देंगे, सारे बिल रख देंगे, सारे वाउचर रख देंगे। आज के टाइम पर हमारे लिए मुश्किल है कि हम आपसे कह दें 1 करोड़ रुपया लेंगे आपसे, 2 करोड़ लेंगे, हमें नहीं पता। हम काम को ड्यू मतलब रेस्पेक्ट के साथ करेंगे, मतलब पूरे डिवोशन के साथ करेंगे, हार्डवर्क के साथ करेंगे, डिसिप्लिन के साथ करेंगे। आप प्रॉपर अपनी इंस्पेक्शन हम पे बनाए रखिए, बट अभी हम आपको एश्योर नहीं कर सकते कि what amount we are going to charge with you. हम आपसे बस कह रहे हैं कि जो भी हमारी कॉस्ट आएगी उस पर 20% हमको अपना प्रॉफिट चाहिए। वो कहेगा जी मैं कैसे मान लूं तुम्हारी कॉस्ट क्या आएगी, तो हम कहेंगे we are ready to share our document, our books of account with you. आप अपने ऑडिटर को ले आइए, चेक करवा लीजिए उससे। उसने कहा ओके। फ्री एक्सेस है, आप कभी भी आके देख सकते हैं, कभी भी इंस्पेक्शन कर सकते हैं, कहीं मटेरियल की वेस्टेज नहीं करेंगे। अगर हम मटेरियल की वेस्टेज करेंगे उससे सर सिर्फ आपका नुकसान नहीं, हमारा भी नुकसान है। आज तो हम आपसे काम ले सकते हैं, कल आप हमें दूसरा काम नहीं देंगे, तो हमारी कोशिश रहेगी कि कॉस्ट मिनिमाइज हो, मगर इन्फ्लेशन हमारे और आपके हाथ में नहीं है। इसलिए जो भी पूरे कॉन्ट्रैक्ट में कॉस्ट आएगी, जो आप खुद भी देख लेना कि वही कॉस्ट आई या नहीं, उसके ऊपर 20% देना, उसे कहते हैं कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट। मैं उम्मीद कर लूं बेटे आपको बात समझ में आई है। अब है इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग सिस्टम, जिसको मैंने लास्ट एमटीपी में भी बताया था और आरटीपी में भी बताया है। इंटीग्रेटेड अकाउंटिंग सिस्टम वो सिस्टम है जहां कॉस्ट और फाइनेंशियल अकाउंट का एक ही बुक्स ऑफ अकाउंट रखा जाता है। इस सिस्टम में हम अफोर्ड करते हैं full information for costing as well as financial account. यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन और डाटा होता है वो इस तरीके से रखा जाता है कि फर्म एसर्टेन भी कर सकती है cost of each product, job और प्रोसेस, और हम यहाँ पे इंश्योर करते हैं कि एसर्टेन कर सकें marginal cost, variance, abnormal losses, gains. इसकी डिटेल मैंने इस बार का जो आरटीपी 2023 है मई का, उसमें डाल दी है। ये क्वेश्चन वहां पर भी मौजूद था। उसके बाद आता है impact of IT, information technology का क्या इंपैक्ट है कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम में। तो इसमें क्या है impact? Introduction of ERP, different functional activity get integrated and as a consequence a single entry into the accounting system provide custom made report for every purpose and saves an organization from preparing different set of account. Sir ये क्या मतलब है, ये जो आपने पहला पैरा पढ़ा है बेटा, इसमें एक वर्ड देखो ईआरपी। जैसे कि आपने सुना होगा एक टैली या ईआरपी, ये सॉफ्टवेयर है।
आप इसमें सिर्फ एक एंट्री डालिए कि हमने शाम को माल बेचा, उधार बेचा या कैश, वो डाल दीजिए। ये एंट्री किस लेजर में जानी है, ट्रायल बैलेंस में कहाँ जानी है, फाइनल अकाउंट में कहाँ जानी है, बैलेंस शीट में कहाँ जानी है, ऑटोमेटिकली सब जगह खुद चली जाएगी। इससे हमारा टाइम बचा। पहले क्या होता था, हम जनरल एंट्री करते थे, वाउचर बनाते थे, लेजर पोस्टिंग करते थे, ट्रायल बैलेंस बनाते थे, फाइनल अकाउंट बनाते थे। But because of IT, information technology, we are free to prepare these type of accounts. तो आईटी से हमें ये फायदा हुआ, ये accounting में भी फायदा हुआ है और हमको कॉस्ट accounting में भी फायदा हुआ है। ये फायदा accounting में भी पूछा जा सकता है। A move towards paperless environment, इससे बड़ा फायदा ये कि पेपरलेस एनवायरनमेंट है। Bill of material, material requisition note, good receive note, labour utilization report, वो आप आराम से बना के भेज सकते हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की हेल्प से, with the help of internet, आप प्रोक्योरमेंट और मोबिलाइजेशन आराम से कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर production department can get material from stores without issuing material requisition note physically. Physically note issue करने की जरूरत नहीं, ईमेल डालो आ जाएगा। ये सब फायदा हुआ है, ठीक है। जब चाहिए मटेरियल तब आ जाएगा, जिसको जस्ट इन टाइम अप्रोच बोला जाता है। आपको मटेरियल में पढ़ाया भी गया है। Cost information for a cost centre और cost object is ascertain with accuracy in timely manner. Cost information किसी भी डिपार्टमेंट के लिए या किसी भी प्रोडक्ट के लिए, जॉब के लिए आसानी से कंप्यूट की जा सकती है, ठीक है। जैसे हम when an entity manufacture और provide services it can know information job wise. अगर हम किसी जॉब पे काम कर रहे हैं तो हम जॉब का डाटा निकाल सकते हैं आराम से, बैच का काम कर रहे हैं तो बैच का, प्रोसेस पे काम कर रहे हैं तो प्रोसेस का, किसी ऑपरेटिंग कॉस्ट शीट बना रहे हैं तो वो आराम से बन जाएगी। ये सब आईटी के फायदे हैं जो इस क्वेश्चन में दिए हुए हैं, और ये क्वेश्चन आ सकता है लास्ट वाला, आईटी वाला। तो यहाँ पे हमारा ये खत्म होता है। दो घंटे में हमने अच्छे से डिस्कशन किया है। हमारी आप सब लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि कोई भी हमसे गलती हो गई हो बोलने में, आप उसको डिस्क्रिप्शन में डाल दें। और हमने कोशिश की है कि बोलने में जहाँ पे भी गलती हुई है उसको हमने वहीं पे कर, रेक्टिफाई कर दिया है। इस क्लास में किसी प्रकार की कोई एडिटिंग नहीं है, जैसे रिकॉर्ड की जा रही है वैसे ये यूट्यूब पे चली जाएगी। बस हमसे आप, आपसे हमको क्या चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उस में कमेंट बॉक्स में प्लीज़ कमेंट करें, और हमारी वीडियो को जितने लोग देखते हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते, जिससे हम नई वीडियो बनाने में बहुत डिमोटिवेट होते हैं। तो प्लीज़ आपका एक सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना हमारे लिए मोटिवेशनल फैक्टर होता है। कोई हमें कोई इससे बहुत बड़ी रिवेन्यू अर्न नहीं होती है किसी भी टीचर को, बस हमारे लिए मोटिवेशनल फैक्टर होता है कि हमारी क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख रहे हैं। अगर आपको किसी तरीके की क्लास में कमी लगी हो बिल्कुल क्रिटिसाइज करिए, you are free to criticise. और अगर अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दें, लाइक कर दें। Thank you very much. और अगर आपको कोई और क्लास चाहिए, जैसे हमने कहा है टैक्सेशन पर हमारा एमसीक्यू आ रहा है और जीएसटी का पूरा मैराथन इसी अप्रैल महीने में 25-26 तारीख तक सारा आ जाएगा। किसी को इंस्टीट्यूट में आके हमारी क्लास लेनी है, अगर कोई दिल्ली में लक्ष्मी नगर या उसके आसपास के इलाके में रहता है तो वो लक्ष्मी नगर में पाठशाला क्लासेस है। जब यहाँ पर फेस टू फेस मैराथन होगा तो वो आके यहाँ पे क्लास ले सकता है। बाकी ऑनलाइन तो आप ले सकते हैं। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। आज की क्लास में इतना ही। गुड नाइट, शब्बा।